चलिए बच्छो आज हम स्टार्ट करने जा रहें बहुत ही इंपॉर्टिन टॉपिक अपना दाट इस दा रेशो आनलेस्स पड़े ध्यान से एक एक चीज़ सुनिये और समझे बहुत ही इंटरस्टिंग टॉपिक है यह और बहुत सारी चीज़े इसके अंदर आपको मेरे साथ सीखने को मिलेंगी ठीक है चलिए सबसे पहले रेशो आनलेस्स होता क्या है इसको समझते हैं तभी इस टॉपिक को पढ़ने का मजाएगा देखिए आपके पास जस लेट अस टेक एन एक्जामपल किसी भी कंपनी के फ साल भर में प्रॉफिट्स कमाएं से रुपीज 50 लाक मिस्टर एक बिजनस है उन्होंने साल भर में कितने प्रॉफिट्स कमाएं 50 लाक रुपीज अब मैं आप से पूछता हूँ एक बात बताओ यह जो 50 लाक रुपे के प्रॉफिट्स कमाएं इसको देखके आपको क्या ल बताया कि Mr. B जो है Mr. B का जो business है उसने profits कमाए 70 लाक रुपे के अब बताओ किसका business अच्छा है तो कहोगे sir obviously 70 लाक जो है वो 50 लाक से जादा है तो Mr. B का जो business है वो जादा better position में है बत अगर मैं आपको अब यहाँ पर यह पताओं कि जो Mr. A है इनकी sales थी 200 लाक्स जबकि Mr. B की sales जो थी 1000 लाक्स अब अगर मैं आपसे पूछाओं कि किसका business better है तो अब आप क्या बोलोगे आप देखो Mr. A 200 लाक रुपे की sales करके कितना कमा रहे है पचास लाक रुपे कमा रहे है यह 1000 की sales करके कितना कमा रहे है 70 लाक रुपे कमा रहे है तो अगर मैं इनकी net profit निकालू net profit निकालू और वो भी percentage के अंदर निकालू ध्यान से देखेगा इस चीच को तो कहीं न कहीं Mr. A के case में इन्होंने 50 लाक रुपे कमाए अगेंस्ट 200 लाक तो कितना कमाया 25 परसेंट जबकि अगर Mr. B के case में देखूं तो इन्होंने 70 लाक रुपे कमाए एक हजाल लाक की सेल करके तो इनका जो profit percentage है वो कितना है 7% तो अगर हम ध्यान से देखें तो net profit ratio जो percentage है वो Mr. A का better है as compared to Mr. B this is what called as ratio analysis मैंने एक बहुत ही simple सा example अभी आपको दिया है exactly हम ratio analysis के अंदर करते कह है ratio analysis पीटा एक टूल है used by manager for analysis of financial statement एक टूल है जो कि manager use करता है financial statement के analysis के लिए इस से आप किसी भी company की exact financial strength के बारे में पता लगा सकते हो कि उस company की exact position क्या चल रही है देखें यहाँ पर broadly हम ratio analysis को चार तरह की ratios में divide करेंगे सबसे पहले होंगी हमारी liquidity ratios एक एक करके मैं सब पर discussion करूँगा बहुत अच्छे से second है आपकी profitability ratios तीसरा बेटा हम इसके बाद अपनी बात करेंगे solvency ratios के उपर चिक है this is basically your long term solvency and fourth पेटा हम बात करेंगे turnover ratios की यह चार तरह की ratios हमें पढ़नी है यहां रखिए कि इसका exam में जो question आता है वो तो एक तरफ है लेकिन practical aspect से भी यह topic बहुत ज़ाद इंपॉर्टेंट है आपको एक एक चीज की बहुत in depth understanding होनी चाहिए यह चीज आपको आगे जाके market में बहुत ज़ादा help करती है तरीके से चले अब start करते हैं हम अपनी सबसे पहले liquidity ratios के साथ ठीक है आप उससे पहले सारा का सारा notes बना लीजे फटा फट चले अब मैं उन्हें आपको बोला कि हम सबसे पहले start करने जा रहे है liquidity ratios के साथ देखिए liquidity ratios होती क्या है इसको अराम से relax होके समझते liquidity ratios जिसको हम short term solvency ratios भी कह सकते है होता क्या है देखिए इसके अंदर हम देखते है organizational position to meet short term debts और अगर मैं ज्यादा अच्छा वर्ड यूज करूँ पोजीशन की जगह तो we can replace this word by capacity organizational capacity to meet the short term debts organization की क्या capacity है अपनी short term debts short term debts मतलब debts payable in one year या you can say current liability organizational की debt pay करने की अपनी क्या capacity है क्या position है अब क्या इसका impact पढ़ता है किसलिए से study किया जाता है सारी बात एक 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 करके इंडेप जिसक्स करूँगा उससे पहले आप प्लीज यहां तक सारी नोक्स बना लीजे फास्ट चले स्टार्ट करें देखिए अब सबसे पहले देखिए liquidity ratios के अंदर जो आपको सबसे पहली ratio पढ़नी है that is the current ratio current ratio जिसको हम कैसे निकालते है current assets divided by current liabilities होता क्या है यह ध्यान से एक एक चीज़ सुनियों और समझे current ratio का दूसरा नाम होता है working capital ratio working capital ratio अब मैं आगे बढ़ने से पहले एक बार आपके साथ पूरा discussion करना चाहूँगा इस concept पे that is the working capital उसके बाद इसको हम आगे बढ़ाते हैं ध्यान से देखिए सबसे पहले हमें इस वर्ट को समझना है working capital होता क्या है बिटा working capital का मतलब होता है amount required for day-to-day operations of business business के day-to-day operations के लिए जो हमें amount चाहिए that is what called as working capital let us take an example हमारा एक business है चाहिए business है और Mr. A ने हमें एक order दिया order दिया एक लाख रुपे का चाहिए after three months यह amount हमें मिलेगा बट कब मिलेगा after three months ही हमें amount मिलेगा तो can I say यह जो order मिला है एक लाख रुपे का Mr. A से Mr. A हमारे तीन महीने के लिए क्या हो गए debtor हो गए very good अब बड़े अराम से एक चीज़ सुनिए Mr. A तो यह payment हमें करेंगे तीन महीने बाद बट जब तक के लिए यह पैसा हमें out of pocket अपने पास से लगाना पड़ेगा हाया ना पक्का अब यहां पर हुआ क्या यह पैसा एक लाख रुपे यह जो आपको दिख रहा है वो हमें अपनी जेब से लगाना पड़ेगा क्योंकि Mr. A हमें payment करेंगे after three months तो यहां पर मेरी जो working capital requirement है working capital requirement वो आ गई एक लाख रुपे के working capital requirement मेरी कितने आ गई यहां पर एक लाख रुपे के अब suppose there is a Mr. P जो कि हमें goods दे देते हैं goods में भी basically वो हमें raw material दे देते हैं उधार पे ठीक है और हम गए उनसे इस process के अंदर 30,000 rupees का raw material जो है वो on credit मिल जाता है अब एक बात बताओ बड़े अराम से relax होके हमें 30,000 rupees का raw material उधार पर मिल गया हमें चाहिए कितने थे एक लाख रुपे जिसमें से 30,000 rupees का Mr. B ने हमें उधार दे दिया raw material के ना इसे Mr. B जो है वो हमारे creditor है हाँ या न तो अगर मुझे एक लाख का माल बेचना है उसमें से मुझे अगर 30,000 rupees का माल उधार मिल जाएगा तो मेरी जो out of pocket amount invest होगा वो कितना होगा एक लाख टोटल चाहिए था 30,000 का उधार मिल गया तो out of pocket जो मेरे लगेगा that is only rupees 70,000 वो कितना लगेगा सिर्फ और सिर्फ 70,000 this is my net requirement net requirement and I can say this is my net working capital जो मुझे चाहिए वो कितनी चाहिए 70,000 rupees चाहिए पड़े अराम से एक एक चीज समझे आप अगर यहां पर थोड़ा सा notice करें तो मेरी जो cross working capital थी जो मुझे total working capital चाहिए थी वो कितनी चाहिए थी वो चाहिए थी मुझको एक लाख रुपे जबकि अगर आप देखें कि जो net working capital net working capital मुझको चाहिए वो चाहिए सिर्फ वर सिर्फ 70,000 gross was 1,00,000 जबकि net मुझे चाहिए 70 आप देखें हमें यहां पर एक लाख रुपे चाहिए थे उसमें 30,000 का हमें क्रेडिट मिल गया तो पहले मेरी जो cross requirement थी वो 1,00,000 रुपे की थी पर जो कि अब घटके सिर्फ कितनी रह गई है 70,000 रह गई है यह हुआ कि अगर आप इस process को समझें देखें यहां पर थोड़ा सा हमारी जो working capital requirement थी a part of working capital requirement is financed by the creditors or can I say the current liability हमारी जो total working capital requirement थी उसका एक part हमारी creditors ने current liability ने finance कर दिया therefore जो हमारी networking capital आई आई वो क्या आई कितनी चीज़ था आपको एक लाक रुपे debtors थे वो हमारी debtors क्या थे current asset very good तो तो जो हमारी networking capital आई वो कैसे आई एक लाक रुपे में से हमने कितना किया 30,000 रुपीज माइनस कर दिया तो that is current asset minus current liability 1,00,00,00 30,000 comes out to be 70,000 ठीक है तो हमारा working capital requirement का एक पार्ट जो है वो finance हो जाता है किससे current liability से इसलिए जो networking capital है वो कितना होता है 70,000 यह सारी बाते hopefully आपको समझ में आ गई है एक बार आप इसे note down करिए सारह का सारह fast चलिए अब आपको यहां पर net करक्स में exam point of view से क्या ध्यान रखना है exam point of view से आपको ध्यान रखनी है दो तीन बाते पहला अगर आपको बोला गया है gross working capital तो gross working capital जो है वो equal होती है आपके current assets के सेकेंड बात ध्यान रखनी है आपको net working capital जो net working capital होती है वो होती है आपके current asset minus current liability और तीसरी चीज़ अगर आपको exam में सिर्फ और दिया हुआ है working capital क्या word दिया हुआ है working capital तो working capital आपको लेना है कि उसे उसका मतलब है net working capital ठीक है उस्स से उसका क्या मतलब है net working capital तो अभी आपने पूरा working capital का concept समझ लिए तो अब देखें current ratio में हम क्या use कर रहे है current asset and current liability इसलिए उसका हमने नाम क्या रख दिया working capital ratio यह आगे भी बहुत useful है ध्यान से देखिए अब बात करते हैं सबसे पहले current assets की अब अगर current assets की बात करें तो इसके अंदर क्या क्या आता है बताओ cash, bank, dators, bills receivable, short term advances, outstanding incomes, short term investments यह सब हमारी current assets के अंदर आती है that is जो की हमें one year के अंदर cash मिल जाएगा current assets के definition यह होती है ना which are in the form of cash or convertible into cash within period of one year एक साल के period में उसे आप cash में convert कर सकते हैं ठीक है इसमें बेटा बस थोड़ी सी बात आपको जो ध्यान रखने है examination point of view से वो मैं आपको यहां पर बता दूँ कई बार जो है exam के अंदर word दिया होता है trade receivable क्या word दिया होता है trade receivable मैं आपको next उस पिलेता हूँ आप इसे पहले एक बार note कर लीजे सारा चले अगर हमें exam में word दिया हुआ है trade receivable चेक है तो trade receivable के अंदर which is the sum of debtors and bills receivable तो आपको ध्यान रखना है अगर trade receivable है तो वो उन दोनों का sum आपको गिवने किसी चीज को separately लेने की ज़ुरत नहीं है चेक है after that अगर मैं बात करूँ आप से current liabilities की तो हमें पता है current liabilities क्या होती है which are payable within one year general definition company वाली नहीं बता रहा भी which are payable within one year इसके अंदर हमारे पास क्या क्या आता है बताओ creditors bills payable इसके बाद outstanding expenses prepaid incomes bank overdraft चेक है short term loans यह सब हमारे लिए कौन से के टेग्री के अंदर आते है current liabilities which are payable within one year चेक है तो आपने देखा current liabilities क्या होती है current assets अच्छा है इसमें भी आपको एक बात ध्यान रखनी है अगर आपको given है trade payable trade payable आपके पास है तो trade payable क्या होता है trade payable is basically creditors plus bills payable creditors plus bills payable that is called as what trade payable चेक है तो वो थोड़ा साब ध्यान रखेंगे तो अभी मैंने आपको सारी मोटी मोटी बाते तो बता दी that is working capital बता दिया आपको current ratio का formula बता दिया current asset current liability अप चीजे समझते हैं जड़ा समझो बड़े simple से question से simple से example से sorry not the question suppose एक हमारे पास ए लिमिटेड है चैके हैं बेटा ए लिमिटेड के पास जो current assets है वो हैं 10 लाग रुपे के जबकि उसकी current liabilities हैं पांच लाग रुपे की एक दूसरी कंपनी है बी लिमिटेड उसके पास है current assets 10 लाग के और इसकी जो current liabilities हैं वो हैं 10 लाग के ठीक है अब current liability is the amount payable within one year जबकि current asset is the amount receivable within one year अगर आप a limited के case में देखें तो उसने एक साल में 5 लाग रुपे देने हैं जबकि उसके पास 10 लाग रुपे आने हैं और बी लिमिटेड के के ऍेस में उसे एक साल में 10 लाग ही देने हैं और 10 लाग ही उसके पास आने हैं अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा चीजों को समझों अभी रेशों को भूल जाते हैं पांच लाग देने हैं दस लाख आने हैं तो इसकी कमपारिटिवली जो पुजीशन है वो इस भी लिमिटेट के मुकाबले स्ट्रॉंग है क्यों क्योंकि भीया इसने पांच लाग देने है दस लाख आने है तो अगर कोई पैसे आगे पीछे आए भी कुछ एक दो लाख के प्लस माइनस हो भी गया तो इसकी मार्केट गोडविल पे कोई फेक्ट नहीं होगा पर इसमें दस लाख ही देने और दस लाख ही आने है आगर देने वालों ने हलका सा टाइम आगे पीछे कर दिया लेने वाले तो टाइम पर पहुँची जाएंगे जो क्रेडिटर हैं ये तो टाइम पर पहुँच जाएंगे पट अगर देने वालों ने थोड़ा सा अगे पीछे कर दिया तो इसकी मार्केट गोडविल पे बहुट जबाई फेक्ट पड़ेगा आप इसे दूसर इस टू इस टू वन का मतलब क्या है इसका मतलब है कि एक रुपे की अगर करंट लाइबिलिटी है तो उसके अगेंस्ट हमारे पास दो रुपे के करंट असेट है बट अगर इसी कंपनी की हम बी लिमिटेड में यह निकालें तो आप देखिए 10 लाक बटा 10 लाक क्योंकि दो पोजीशन स्त्रॉंगर है ए लिमिटेड की स्ट्रोंगर है या बी लिमिटेड की बट ओविसली किसकी बैटर है लिमिटेड की आप पहले यहां तक सारे एक बार Nedreं कर लीजे फास्ट तो तो प blinkingनई राइट डाउन ऐ लिमिटेड इच्यकल इस इन better position then B limited why so because A limited has rupees 2 current asset against current liability of rupee 1 but in case of B limited rupees 1 current assets are available against current liability of rupee 1 so A limited position better is what you can see you can see current assets are current liability is technically so we can say liquidity what we can say liquidity A limited has stronger liquidity position as compare to be limited liquidity का मतलब क्या हुआ यहां पर liquidity का मतलब हुआ ability to meet short term debt ability to meet short term debt ज्यादा बेटर तरीके से कौन अपनी short term debts को settle कर सकता है तो यहां illimited कर सकता क्योंकि current assets ज्यादा है तो can I say conclusion aspect जो याद रखना है सब understanding के लिए था conclusion higher current ratio is better indicator of strong liquidity position strong liquidity position का better indicator है जितनी ज्यादा current ratio के से देखो अब यहां पर यह कितना है था 2 1 इसकी ज्यादा अच्छी position है as compared to इसके 1 to 1 है तो higher current ratio is better indicator of strong liquidity position as the firm has as the have entity has sufficient assets to meet short term obligations but इसके अंदर भी एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है क्या कि हम मानते है कि ideal या best current ratio जो है that is 2 is to 1 best current ratio जो है वो कि मानी जाती है 2 is to 1 2 is to 1 का मतलब क्या है twice of current assets then liability ऐसा क्यों दिहान से दे इसके पीछे भी छोटा से इसके आपका unnecessary amount जो है वो current assets के अंदर block हो रखा है जिसकी requirement नहीं है दोबारा एक बार पहले लिख देता हूं फिर आपको और अच्छे से समझाता हूं अफ दिफ दिटे साथ औ-ख़ब गश्ड भागफ दीटे लिख ख़ग़ दीटोफ यजराग ट्रशटाटाटाटरटे यगज़ना आपकोटाटे प़ख़गे onटskरगे रिटे लिटेटाटरट्रटे उजधराटरटाटे पटाटाटाट्रटे ट्रीटाटाटटर टेए कि इस खामगा हमने अपने फंड्स को जो है वो ब्लॉक कर रखा है जो यूजलेस है उसको हम किसी बेटर परपस के लिए यूज कर सकते थे हैं लोवर रिशो इंडिकेट्स टाइट लिक्विडिटी पोजिशन लोवर रिशो क्या दिखाता है कि लिक्विडिटी पोजिशन जो है वो टाइट हो रखी है ठेक है तो आपने जो में बाते ध्यान रखने है वो इसको आप बेटर परपस के लिए यूज कर सकते थे हैं सकते हैं यहाँ पो आप बेशक लिख लो and can be used for productive new projects ज्यादा बेटर है ठाक है whereas lower ratio indicates tight liquidity position तो अभी आपने में साथ एक basic discussion सारा कल दिया है current ratio के उपर ठीक है next video के अंदर मैं आपके साथ discuss करूँगा सबसे पहले liquidity ratios के अंदर जो liquid ratio है उसके उपर उसके बाद हम इसका numerical portion discuss करेंगे वीडियो पसंद आई तो don't forget to like it thumbs up and inform your maximum friends thank you so much Hello friends अभी तक आप मेरे साथ current ratio पूरा discuss कर चुके हैं अब हम start करने जा रहे है quick ratio बहुत ही important बड़े ध्यान से देखेगा quick ratio जिसको हम बड़ा frequently acid test ratio भी बोलते हैं as well as इसको हम liquid ratio के नाम से भी जानते हैं यह ज्यादा better measure है to check the liquidity position as compared to the current ratio मैंने के लिखा better measure to verify liquidity as compared to current ratio कैसे क्यों कब कहां आई यह सारी बाते बहुत अच्छे से समझते हैं ठीक है बीटा सबसे पहले ध्यान से देखे quick ratio का formula क्या होता है quick ratio का formula होता है quick assets divided by current liabilities अब क्या है यह चीजे बड़े अराम से के करके समझते हैं सबसे पहले बीटा quick assets quick assets क्या होते है quick assets जिनको हम बहुत frequently liquid assets भी बोग देते हैं इसके अंदर आता है all current assets सारे के सारे current assets current assets देखों basically liquid assets वो assets होते हैं जो की readily convertible into cash readily convertible into cash मतलब sir which can be converted into cash as in when required sir थोड़ा सा explain करो इसे सब बता रहूं बेटा ध्यान से देखो एक बात बता हो आपके पास cash पढ़ा हो है उसकी तो कोई दिक्कत ही नहीं cash ही है वो bank में balance पढ़ा हो है कभी भी cash निकाल सकते हो yes or no debtors पढ़े हो है ठीक है तो आप debtors से BR लेके उसको bank से क्या कर सकता है हो discount करवा सकते हो factoring services भी होती है 11th में पढ़ क्या आ रहे हो banks या debtors जो है वो क्या हो सकते है discount हो सकते है और discount करके उनसे भी आपको immediate cash मिल सकता है yes or no but tell me one thing क्या inventories को आप जब चाहो बेच सकते हो अरे वो तो जब customer आएगा तब order मिलेगा उसके बाद ही भी केगा न yes or no it means इसको as and when required cash में convert नहीं कर सकते same way prepaid expenses आपने कोई expenses advance में कर दी तो future expense के अगर against आप उसे set off तो कर सकते हो but क्या कभी भी advance expenses का आपको refund मिलता है क्या आप उसे पैसे वापिस मांग सकते हो let us take an example आपने advance में rent पे कर दिया या advance में salary पे कर दिया तो क्या आप अपने staff से salary वापिस मांग पा होगे या rent अगर आपने advance में पे कर दिया तो क्या आप अपने staff से पैसे वापिस लेपा होगे the answer is no तो basically quick assets क्या होते हैं which can be converted into cash as in when required and it includes all current assets excluding of inventories and prepaid expenses why so inventories को क्यों exclude किया because inventories will be sold out will be sold and then customers will pay the cash and selling of inventory is not under control of entity ये entity के control में नहीं है चुक है same way prepaid expenses once incurred can be set off against future expense but rarely refunded refunded अब आपको exception निकाल दो इसलिए मैंने rarely निकाल दी है ठीक है चलो तो इसी लिए हमने वो assets लिए जो की readily convertible into cash है नीचे हमने current liability ली देखो वैसे तो नीचे भी quick liability ली जा सकती है but not a part of slaves इसलिए पर कोई discussion नहीं करूँगा तो मैं आपको बता रहता है it's a better measure to verify the liquidity क्यों क्योंकि आपने क्या किया ध्यान से समझे let us take an example आपके पास cash पड़ा हुआ है 3 lakh का debtors पड़े हुए है debtors है पड़े हुए debtors है 5 lakh के and stock है हमारे पास 12 lakh का as against हमारे पास जो creditors है वो 10 lakh की है तो अगर मैं इसमें question में current ratio निकालता हूँ ध्यान से देखे current ratio निकालता हूँ current assets कितने होंगे 3 lakh का cash 5 lakh के debtors 12 lakh की inventory जबकि नीचे current liability कितनी है 10 lakh तो 20 lakh बटा 10 lakh current ratio कितनी आ गई 2 is 2 1 current ratio कितनी आ गई आपकी 2 is 2 1 आ गई अगर आप देखे यहां पर liquid ratio निकालते हैं अगर liquid ratio के अंदर हम stock को consider नहीं करेंगे तो अपर हमारा कितना आएगा 3 lakh plus 5 lakh अरे बेशर मों quick assets quick assets कितने होंगे 3 lakh plus 5 lakh that is 8 lakh ठीक है और नीचे current liabilities वह है 10 lakh तो आप देखे 8 lakh और 10 lakh तो कितना आ गया 0.8 ratio 1 now see अगर आपके पास 1 रुपे की current liability देखो liability creditors तो कभी भी मांगने आ सकते हैं ठीक है उसके against immediately आपके पास किसी भी point of time पे सिर्फ 0.8 available है जबकि आपके यह current देखो ratio देखो वह तो आपको optimistic situation देखा रहे है 2 to 1 की एक की जगा 2 available है बट अगर हम अपनी exact position समझे कि अगर आज हमारे creditors हमारे सामने आ जाए तो हमारे पास सिर्फ 0.8 का ही arrangement हो सकता है out of rupee 1 payable so that's why he said कि liquidity ratio जो है वह better measure दिखाती है liquidity का as compared to the current ratio और अगर मैं बात करूँ conclusion की तो जो best current ratio है sorry best liquid ratio है that is considered as one is to one अगर one is to one है मतलब एक रुपा पे करना है और उसके against हमारे पास एक रुपया ही available है as liquid assets तो उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है अब आप कहोगे कि one is to one ही क्यों best माना गया तो देखिए एक बड़ा simple सा logic है यार मैंने आपको क्या बताया यहां पर which can be readily converted into cash जो कि cash में convert किया जा सकता है किसी भी point of time पे तो अगर मुझे एक रुपय ही pay करना है और उतने का मेरे पास arrangement है कोई surplus नहीं है that is well and good कम है तो दिक्कत है कम if it is less than one is to one it means entity may not be able to meet short term obligations on time yes or no जैसे भी आपने उपर वाला देखा whereas higher one higher than one is to one represents surplus availability of assets of current assets which is of no use and can be used in other projects ठीक है जी तो one is to one होना है इसलिए हम इसे best मानते हैं तो आपने देख लिया अभी तक हमारे पास अगर हम सारी चीजों को conclude करते हैं समरी अगर हम अपने त्यार करी current ratio का formula फटाफट बोलो current assets by current liability notes तरीके से बनाना है यार फायदा नहीं है नहीं तो और दूसरा नाम क्या होता है इसका working capital ratio working capital से मतलब क्या है networking capital बहुत बड़ी है क्या था current assets upon me current liabilities best क्या मनी जाती है 2 is to 1 द्यान से लेखो exam में question पूछा जाते है next क्या है अपनी liquid ratio दूसरे नाम बताओ asset test तीसरा नाम फटा फट बताओ current asset माइनस stock माइनस prepaid expenses ठीक है current asset माइनस prepaid expenses stock is what inventories ठीक है जी अच्छा और better liquidity को check करने के लिए क्या है liquid ratio है current ratio liquid ratio liquidity का मतलब क्या होता है यह भी ध्यान रखना ability to meet short term obligations ठीक है जी तो यह आपने मेरे साथ पूरा को पूरा cover-up किया liquidity ratio का aspect next video के अंदर हम इसका numerical part discuss करेंगे till that video पसंद आई तो don't forget to subscribe the channel and thumbs up inform your maximum friends and write in a comment box your name and school name thank you so much Hello friends अभी तक आप मेरे साथ अच्छे से liquidity ratio समझ चुके हैं जिसके अंदर हमने current ratio and liquid ratio को लेके discussion किया था अब हम इस video से start करने जा रहे हैं कुछ illustrations के साथ examples के साथ कि किस तरह के questions पूछे जा सकते हैं लगबख six to seven questions मैं इस पार्ट में आपके साथ cover कर रहा हूं and इसमें मैंने सारे different type के questions के लिए हैं which are more than sufficient for your exam point of view to cover up the entire syllabus to entire cover up the entire topic चलिए सबसे पहला question हमारे सामने है working capital है आपके पास तीन लाक रुपे current ratio है two is to one inventories है one lakh find quick ratio चलिए जेल के बटा वही questions लिए हैं जो general exam में पूछे जाते हैं simple questions नहीं लिया है मैंने लिया भी है तो कोई ऐसा लिया होगा जो exam में आता है चलिए working capital है three lakh तो सबसे पहले जब भी working capital लिखी होती है we know very well it means networking capital और उसका formula क्या होता है बताओ current assets minus current liabilities याद है बिशर्मो है very good current assets minus current liability अब यहाँ पर आप देखो working capital हमारी है three lakh current assets minus current liability और कुछ हमें नहीं पता exam में कुछ भी आपको short में नहीं लिखना है वहाँ हो सकता है इस वीडियो में मैं लिख लूँ लेकिन आपको कुछ नहीं लिखना चले current यहाँ से अगर हम देखें तो हम एक equation त्यार कर सकते है that is the current assets is equals to three lakh plus current liability जो short form में लिख रहाँ यह exam में allowed नहीं आपको full form में लिखना पड़ेगा बना सकता हूं यह equation अब बताओ current ratio क्या formula होता है formula हमेशा आपको exam में पूरे पूरे लिख क्या आने है यह नहीं कि एक exam में मेर को तो आता है जी मैं क्यों लिको formula number कर जाएंगे फिर row गया राम से current assets divided by current liabilities current assets कितने गए हैं अच्छा नहीं पता चलो कुछ नहीं होता भाई ऐसी रहे current liabilities भी नहीं पता अच्छा wait अब यहां पर देखिए मैंने गलत जगा ले लिया उसे current ratio हमारी क्या है 2 is to 1 current assets के लिए मैंने एक equation मनाई थी 3 lakh plus current liabilities आया न और नीचे current liabilities मैंने assets लिख दिया तो twice of current liabilities is equals to 3 lakh plus current liabilities अब इसके बाद अगर आप देखें 2 current liabilities is equals to 3 lakh plus current liabilities तो twice of current liabilities यह धर आके minus current liability 3 lakh तो हमारा current liability जो है वो कितना आ गई 3 lakh रुपीज आ गई 3 lakh रुपीज आ गई very good अब current liabilities 3 lakh आ गई तो बताओ current assets हमारे कितने हैंगे भाई 3 lakh current liability आ गई और 3 lakh plus current liabilities current assets तो 3 lakh plus 3 lakh हमारे current assets है वो कितने आ गई 6 lakh रुपे 6 lakh रुपे हमारे क्या गई बिटा current assets अब inventories हैं हमारे पास 1 lakh रुपे ध्यान से देखें quick assets का formula क्या होता है अरे बताओ current ratio sorry current assets minus inventories minus prepaid expenses अब prepaid expenses question में given नहीं है तो हम उसे nil मानेंगे पर यह आप लिख क्या होगे यह नहीं किसे आप ignore कर दें inventories हमारे पास है कितने की बिटा 1 lakh रुपे की और current assets just हमने भी निकाले है कितने के 6 lakh rupees के तो हमारे पास जो quick assets that comes out to be of your rupees 5 lakh अब हमें निकालनी है quick ratio quick ratio का हमें formula बहुत अच्छे से पता है that is the quick assets divided by current liability तो quick assets है 5 lakh current liability है कितनी है भाई 3 lakh तो जब आप इसे solve करेंगे तो this comes out to be 1.67 ratio यह क्या गए आपकी quick ratio ठेक है तो आपने देखा एक first question यह बहुत frequently exam में पूछा जाता है चलिए फड़ा फटे से note करिए next question पर आते है quick ratio है 2.1 current liability 1 lakh current ratio 3.1 find amount of inventories फसा रहा है चलो कुछ नहीं होता है हमें कौन फसाएगा current ratio देखो जो maximum information जहां से given होना वहां से आप हमेशा question स्टार्ट करो आपको पता है current ratio is current assets divided by current liability yes or no अब current ratio है 3 is to 1 current assets के बारे में कोई जानकारी हमें नहीं है but current liabilities के बारे में जरूर हमें जानकारी है और that is 1 lakh तो जब आप current assets निकालेंगे तो यह आपके कितने आगे 1 lakh into 3 3,000,000 रुपीस हमारे क्या आ गए current assets आ गए अब quick ratio हमें given है कितनी 2 is to 1 ठीक है तो अगर आप ध्यान से देखे quick ratio quick assets divided by क्या होता है current liability अब quick ratio है 2 is to 1 quick assets हम निकाल लेते हैं current liability कितनी है 1 lakh तो यहां पर अगर आप देखें तो 2 lakh रुपे के कोई कसेट्स आ गए कोई कसेट्स कितने के आ गए 2,000,000 रुपे के got it यह current assets है वो आपकी quick assets है अब हमें बहुत अच्छे से पता है कि quick assets का formula क्या होता है बताओ current assets minus inventories हाए ना अब current assets हमारे पास आए 3,000,000 के quick assets हमारे पास आए 2,000,000 के चेक कर लों भाई कहीं गलत ना हो हाँ यही है तो minus inventories तो यहाँ inventories we आभे 3,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000.000,000,000 ay लेकने को, see we know very well that working capital is current assets minus current liability, so this is 3,00,000, so 3,00,000 is equals to current assets minus current liability, thereafter total assets आपके 10,00,000, tell me one thing, हम यह लिख सकते हैं कि total of assets जो होता है balance sheet में, वो किसके equal होता है, total liabilities के, अरे भाई, asset of liability, balance sheet में asset of liability का total equal नहीं हाता है, क्या है, वो ही तो कड़ते हैं हो बच्पन से, तो total liabilities आगई कितनी आपकी 10,00,000, 11 से बच्पन ही तुश्रू हो जाता है, हमारा commerce का, इसलिए बच्पन बोलता हूं, total liabilities कितना हो गया, 10,00,000, ठीक है बीटा, अब total liabilities में क्या क्या आता है, भाई यहां तो capital होती है, यहां debts होती है, ठीक है long term debts, और यहां होती है, current liability, देखो आप यहां पर एक चीज समझा, यह जो debts है, यह है long term, वैसे जो आपकी current liability है, वो भी debt होती है, but that's a short term debt, यहां जो debts का मतलब लिखा हुआ है, here debts means long term debts, bank loan type, ठीक है, तो is equals to 10,00,000, अब capital and debts जो है, वो हमारे पास total given है 5,00,000, प्लस current liability, कितना? 10,00,000, तो हमारी जो current liability है, वो कितनी आजाएगी बताओ, फट आफट, हुआ जाएगी, 10,00,000 में से 5,00,000, क्या? 5,00,000, चलो भाई, current liability तो आगई, अब current liability आगई, तो current assets आजाएगे, आया न, 3,00,000 is current asset minus current liability equation बनाई थी न, अरे हाँ भी बेशर्म हो, working capital में बनाई नहीं थी equation, 5,00,000, और यहाँ पर 3,00,000, तो अब बोलो अपना current asset कितने का आगया, वहाँ, एकदम सही बोलो कितना, 8,00, ठीक है, अब इसके बाद current ratio, क्या होता है formula, current asset by current liability, current asset is 8,00,000, current liability, 5,00,000, good, तो 1.6 ratio 1, एपना current ratio आगया, next, good question, if current liabilities are twice of working capital, क्या रहाँ, current liabilities चो है, current liabilities, that is twice of working capital, जितनी working capital है, उसका twice है, बहुत बढ़िया, and current assets are 3,00,000, find current ratio, very good, तो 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 में one thing, what is the formula of working capital, current asset, minus current liability, okay, here can I write 3,00,000, yes, in current liability I can write twice of working capital and here it is working capital working capital दढ़चा के plus हो जाएगी toh thrice of working capital 3 lakh toh working capital अपका आगया कितना 3 lakh in by 3 that is 1 lakh तो अब बताओ current liabilities अपनी कितनी थी into working capital toh 2 multiply by 1 lakh बताओ बिटा कितना आगया comes out to be 2 lakh ठीक है अब current ratio निकालनी है निकाल दो यार इसमें क्या दिक्कत है current ratio is current assets by current liability अपने पास 3 lakh यह अपने पास 2 lakh तो अपना अंसर आ गया 1.5 ratio 1 ठीक है जी चली next question करते है बहुत simple question time pass करने के लिए दे दिया तो मैं 4 question अच्छे करिका है होना exam में कई बर आ जाता है कई पता लगे मुश्किल question ही करते रह गया current ratio चलो करो फड़ा फट मेर से आ गया गया क्या होता है current assets upon में current liability हाँ यह न तो सीधे अपना formula में ही values डालना शुरू कर दो suppose current assets में क्या आएगा सबसे पहले cash आएगा 1 lakh bank आएगा अपना 50,000 trade receivable आएगा कितना 1 lakh inventories आएगा कितना 2 lakh और prepaid expenses अपना आएगा कितना 50,000 current liability में अपने पास creditors है कितने 1 lakh outstanding expenses है 50,000 तो 150, 250 450 5 lakh on में 150 तो 3.33 ratio 1 1.5 अधाई चाहा हाँ, चेक हैं, इसके बाद quick ratio quick ratio में क्या आते हैं, quick assets हाँ या न, पाउन में current liability quick assets, cash, bank, trade receivable त pilgrिक नалась ट्रहेट अज्मड आ ने या पर्ड़ट एगा या ने प्लेट ना पॉस्प्प्र आलिट काहाँ या तो,енняная या या ने एट्सप्रभ़ाट लेट लेट काहा रेटुटाओ, technically you will be the Waternais ।愛 या Rocketiav अपाउन वन लाक फिफ्टी तो 1.67 रेशो वाई ठीक है चलो Q6 देखते है Gross Working Capital इतना है Networking Capital Find Current Ratio याद करो कुछ पता है था Gross Working Capital जो है क्या है हमारे Current Assets कितने हो गए 3 लाक Net Working Capital बोलो क्या है Current Assets Minus Current Liability 2 लाक Current Assets is 3 लाक Minus Current Liability Current Liability कितने क्या आगई 1 लाक 1 लाक की ठीक है 1 लाक की Current Liability आवे Current Ratio is Current Assets upon Current Liability Yes or No Yes or No तो Current Assets अपने 3 लाक 3 लाक Current Liability अपनी 1 लाक क्या अंसर आ जया 3 is 2 1 Very Good Next 50,000 Sale of Goods of Rupees कितना था भाई 10,000 On Credit at 20,000 दियान से बोट पे देखो जरा कैसे करना See Current Ratio क्या होती अपनी Current Assets Minus Current Liability थोड़ा अपको दिमाग लगा के चलना इसके अंदर अगर आपने Goods पेचे 10,000 रुपे के तो इससे होगा क्या Ultimately Current Assets आपके 10,000 के कम हो जाएंगे But on Credit पेचे मतलब आपके Debtors आ गए हाँ है न तो आपके 20,000 रुपे के Current Assets बढ़ जाएंगे हाँ हाँ है न तो Net Impact अगर आप देखें तो आपके Current Assets 10,000 तो अगर आपके Current Assets बढ़ नहीं है इस Transaction से ठीक है जबकि Current Liability पे कोई Impact इससे नहीं पड़ेगा Current Assets आपके बढ़ नहीं है Current Liability क्या रहेंगी Same रहेंगी उस पे कोई फरक नहीं पड़ेगा तो Obviously अगर नुम्रेटर बढ़ रहा है Denominator सेम रहेगा तो Current Ratio जो है वो क्या हो जाएगी Increase हो जाएगी ठीक है अब Quick Ratio पे क्या फरक पड़ेगा ये देखते हैं Quick Ratio का Formula क्या होता है बताओ Quick Assets अपन में Current Liability अब आपने अगर Goods पेचे तो Inventories कम होती है Stock कम होता है बट Quick Assets पे कोई उसका फरक नहीं पड़ता क्योंकि कोई Qassets के अंदर Inventories आती ही नहीं है हाँ Debtors जरूर आते हैं तो Ultimately इस Transaction की वज़े से होगा क्या आपके जो कोई Qassets है वो बढ़ जाएंगे कितने से 20,000 से जबकि Current Liability जो है वो आपकी क्या रहेंगी Same तो यहाँ पर भी जो कोई Quick Ratio है वो आपकी क्या हो जाएगी Increase हो जाएगी ठेक है Next अगर आप देखें Amount Deposited in Bank 30,000 अब अगर आपने 30,000 पे Amount Bank में जमा करवाया तो होगा क्या खुद बताओ एक तरफ इससे Cash कम हो गया और एक तरफ इससे Bank बढ़ गया हाया न और Same Amount से Yes or No तो आपके जो Current Assets है वो क्या रहेंगे Same रहेंगे और Current Liabilities भी आपकी क्या रहेंगी Same रहेंगे तो यहाँ पर कोई Current Ratio पर Impact नहीं आएगा Same Way कोई क्रिशो पर भी कोई Impact इसमें देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि कोई क्सेट्स भी क्सेट्स पर फरक कब आएगा यार जैब Inventories और Prepaid Expense उप इसले कोशन में था Stock इसले Impact देखने को मिला यहाँ पर तो ऐसा कुछ भी नहीं है कोई क्रिशो पर भी इंपेक्ट नहीं आएगा Next amount introduced by 125,000 बताओ क्या होगा इससे Cash बढ़ेगा Capital भी बढ़ेगी मैं मानता हूँ बट Capital का बढ़ने का हमें कोई फरक नहीं पढ़ता क्योंकि we are considering current assets and current liability very good cash बढ़ गया इसका मतलब उससे हमारे current asset बढ़ जाएंगे अब current asset बढ़ गए तो हमारी current ratio क्या हो जाएगी बताओ very good current ratio increase हो जाएगी क्योंगी current assets बढ़ गए और quick ratio quick ratio भी हमारी increase हो जाएगी क्योंकि हमारे quick assets भी बढ़ जाएगे ठेक है next है goods purchased on credit 30,000 ध्यान से देखें goods purchased on credit 30,000 क्या होगा इसका भी सबसे पहले current assets के अगर बात करो तो आपके current assets जो है वो बढ़ जाएंगे कितने से 30,000 से क्योंकि आपका stock जो है वो बढ़ रहा है stock जो है वो प्लस हो रहा है कितना 30,000 सेम वे क्योंकि आपने उधार पे माल खरीद है तो आपकी current liability जो है वो भी बढ़ जाएगी क्योंकि आपके creditors बढ़ ने आपके जो creditors है वो बढ़ गए कितने से 30,000 से आया न यह हुआ अब current asset भी बढ़ गए और current liability भी बढ़ गए देखो अगर दोनों same amount से बढ़ते हैं तो हमेशा current ratio decrease होती है let us take an example की current ratio जो है एक लाग के current asset थे एक लाग की current liability थी example के लिए आपको समझा रहा हूँ तो क्या भी one is to one अब अगर एक लाग sorry one is to one मतलो यह आप लो 50 50 और one तो कितना आ गया two is to one अब दोनों 130 divided by 80 शायद मैंने increase भोग दिया था sorry decrease हो जाएगी अगर दोनों same amount से बढ़ने हैं current asset and current liability तो हमेशा current ratio क्या होगी decrease बट अगर आप इसका quick ratio पर impact जानना चाते हो तो मैं बता दू quick assets जो है goods अगर आपने खरी रहे हैं तो उसकी वज़े से उन पर कोई फरक नहीं पड़ता वो आपके constant रहेंगे क्यों रहेंगे आपको बतानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि inventories quick assets के अंदर include नहीं होती लेकिन आपकी जो current liability है वो बढ़ जाएगी कितने से तीस हजार से अब formula क्या होता है quick asset upon current liability अब अगर denominator बढ़ गया denominator जो है वो बढ़ लाए तो obviously आपकी जो quick ratio है वो क्या होगी will decrease ठीक है और यहाँ पर current ratio क्या होई आपकी will decrease समझ में आपको यहाँ तक आराम से relax होके करोए question बहुत important है exam में पूछा जाता है कई बार ठीक है इसके बाद next step का payment to creators 50,000 है खुद भी कलो निकमो cash कम हो गया current asset कम हो गया कितने के 50,000 के अगर मैं old current ratio अपनी 2,000,000 एक लाग टूइस टूवन लो आपको थेटिकल आप कुछ भी ले लो यार टेंशन मत लो तो अब इसमें से भी 50,000 माइनस करो और इसमें से भी आप पचास अजार माइनस करो तो आप देखो यहाँ यहाँ यह लाक अपन पचास अजार तो ratio आगई 3 is 2, 1 तो यहाँ पर you can observe current ratio जो है वो क्या हो रही है increase हो रही है अगर दोनों चीज़े कम हो रही है तो current ratio increase हो गई same impact on quick ratio जो जो answer current का है वो ही quick का होगा अगर उसमें stock और prepaid expense की कोई बात नहीं है same impact on quick ratio मतलग quick ratio will also increase याद रखना until unless transaction includes stock and prepaid expense amount impact on current ratio and quick ratio will be same जो impact है current ratio और quick ratio पर वो क्या होगा same होगा इसके बाद loan taken from bank for five years one lakh अरे खुद कर लो इसे तो बताओ bank बढ़ बढ़ गया current asset बढ़ गया है कितने बढ़ गया है पांच लाक ठीक है फाइव यर्स के लिए लिया है ठीक है तो current liability जो है वो क्या रहेगी constant अरे निकम्मो current liability में एक साल तक के लो न आते हैं पांच साल special लिखा है मैंने ध्यान से देखो आया न तो constant तो current ratio current assets बढ़ने है सर्फ current ratio जो है वो क्या हो जाएगी increase हो जाएगी same way जो quick ratio है वो भी हमारी increase हो जाएगी तो अब आप त्यार हो चुके हो liquidity ratios के सारे question करने के लिए in the next part of the video हम next type की ratios पे पना discussion स्टार्ट करेंगे thank you so much present से बढ़ने hello friends चले अभी तक आपने liquid ratio में current ratio and liquid ratio जो main थी उसके पर questions कर लिया apart from that in ICS levels we have two more types of liquid ratio that is cash ratio जिसको आप absolute liquid ratio भी बोल सकते है what is this cash ratio and absolute liquid ratio cash balance plus bank balance plus marketable securities divided by current liabilities cash उपर आपको सारे current assets नहीं लेने सिर्फ cash bank and marketable securities marketable securities की जगह कई बार वो आपको current investment भी दे सकता है what समझ मैंगे तो देखो नाम से ही पता लगता है absolute liquid अब ही आजाए पैसा मांगे on the spot सोचूँगा भी निकाल के देदूगा check देदूगा cash देदूगा या marketable securities that are readily convertible into cash इदर एकदम बस बटन दबाया account में पैसे आगए यही होती है तो absolute liquidity समझ मैं ही बन अपार्ट फॉम दाट वी हैव net working capital ratio वैसे तो दो दो ratio A by B form में होती है लेकिन net working capital ratio जो है जो इसमें बूल रखा है इनोने वो है current assets minus current liability जो आपकी net working capital है वो ही net working capital ratio है जिस पर आपने बहुत अच्छे से question निकालने सीख लिए है समझ मैं ही बन तो these two ratios and very simple very very simple nothing cash, bank, marketable securities और नीचे current liability उपर सारे current assets नहीं लेने समझ मैं ही बन show पक्का clear है मेरी बार चली इस पर एक question देखते हैं divided by current liabilities अब cash कितना है एक लाक bank कुछ है नहीं marketable securities कितनी है आपके पास दो लाक रुपे in current liabilities account receivable debtor होते है वो नहीं लेने account payable current liability है 2 लाक plus current taxes payable that is the provision for tax यह भी current liability है यह दो जो हैं आपकी current liability long term loan is not a current liability वो एक साल से जादा time period बात पे बल है तो 3 लाक पाई 5 लाक comes out to be 0.6 ratio 1 तो यह है आपकी cash ratio hopefully आपको समझ पहा है thank you so much hello friends अभी तक आप already मेरे साथ liquidity ratios discuss कर चुके है अब हम अपना discussion start करने जा रहे है profitability ratios के साथ आए profitability ratios के अगर हम बात करें तो हमें पता है broadly सबसे पहले कि हमारे पास 3 तरह के profits होते हैं the first one is gross profits second is operating profits and the third one net profits और profits के context में एक बड़ी simple सी बात जो समझे जा सकती है वो ये कि जितने हमारे profits जादा होंगे उतना organization के लिए अच्छा होगा अब ये तीन तरह के profits क्यों निकाले जाते हैं कैसे निकाले जाते हैं किस तरीके से निकाले जाते हैं सबसे पहले हम इसके उपर अपना discussion करते हैं उसके बाद हम ratios वाले पार्ट पर आते हैं सबसे पहले भी तग बात करते हैं gross profits की gross profits हमारे क्या होते हैं that is sales minus cost of goods sold sales minus cost of goods sold और जब यहां आप sales की बात करते हैं तो sales is basically net sales net sales मतलब total sales minus sales return जिसको आप बहुत frequently return invert भी बोल देते हैं and जब हम बात करते हैं total sales की तो total sales include both cash sales as well as credit sales credit sales चिक है thereafter next is cost of goods sold जिसको मैं short में COGS लिखूँगा cost of goods sold हमारा क्या होता है opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock minus closing stock purchases again यहां पर जो हम बात कर रहें that is the net purchases जो कि क्या होती है total purchases minus purchase return purchase return means return outward and जो total purchases अब यहां ले रहें that includes both cash purchases as well as credit purchases cash purchases and credit purchases direct expenses क्या होते है direct expenses जितने भी आपके factory level तक के expenses होते हैं वो सारी जो है direct expenses में आते हैं expenses अब जो factory level example के तौर पर पर wages power fuel and freight invert यह सारे आपके क्या है direct expenses तो cost of goods sold is opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock cost of goods sold आपने निकाल लिया sales minus cost of goods sold आपके पास क्या गया gross profits अब यहां पर एक छोटी सी चीज़ में आपको बता दूँ जो exam point of view से relevant है आपके कई पर लिखा होता है excess of closing stock over opening stock इस तरह की language exam में use की होती है excess of closing stock over उसका मतलब है closing stock minus opening stock और same way अगर लिखा हुआ है excess of opening stock over closing stock तो उसका मतलब क्या होगा opening stock minus closing stock तो इस language का थोड़ा सापको एक्जाम के अंदर ध्यान रखना है इसके अलावा कई बार एक वर्ड हमें given होता है adjusted purchases adjusted purchases क्या होती है मैटा opening stock प्लस पर्चेज़स माइनस closing stock opening stock प्लस पर्चेज़स माइनस closing stock तो अगर आप ध्यान से देखें इन तीन चीज़े को यूज करके मैं cost of goods sold का formula बना हूँ आपने देखा भी cost of goods sold is opening stock प्लस पर्चे़स प्लस direct expense माइनस closing stock यही देखा आपने चेक है तो अगर opening stock प्लस पर्चे़स माइनस closing stock इसको हमने adjusted purchases बोला तो can I say कि cost of goods sold का एक formula त्यार हुआ adjusted purchases plus direct expenses yes or no same way हमने देखा भी कि excess of closing stock over opening stock that is closing minus opening ठीक है तो यहाँ पर भी हम this is purchases and direct expense same रखे purchases plus direct expense अब यहाँ पर अगर आप देखें तो क्या बचा opening minus closing opening minus closing opening minus closing तो opening minus closing के लिए अब देखो यह वामला था हमारे पस तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं अभी उस पर भी मैं आता हूँ सीधे लिख सकते हैं plus excess of opening stock over closing stock और और इन वाइसा वर्सा केज जब हमारे पास closing minus opening है तो बस हमें कुछ नहीं करना purchases plus direct expense यहाँ minus का sign ले ले लेना है and excess of closing stock stock over opening stock उससे क्या होगा क्योंकि देखो बेटा closing stock minus opening stock यही होँने इसका मतलब हम और अगर इसके भार एक minus का sign लग गया है तो minus का closing stock होगी और minus minus plus opening stock हो जाएगा वही formula बन जाएगा तो यह तीन formula और हमारे cost of goods sold के निकल आते हैं आप इने देख सकते हैं तो यह हमने देखा cost of goods sold कैसे कैसे निकल सकता है एक तो simple formula जो हमें पता ही था apart from that ही तीन formula और सारी वही चीज़ें जो आप already अपने early level पे discussion कर चुके हैं अब cost of goods sold पता है sales पता है तो हम इससे क्या निकाल सकते है अपना gross profit अब gross profit के बाद जो next चीज हमको समझनी है that is the operating profits operating profits क्या होते हैं बैटा gross profit minus operating expenses gross profit minus operating expenses operating expenses हमारी दो तरह क्या होते हैं selling and distribution plus office and administrative expenses office and administrative expenses यह हमारे क्या होते हैं operating expenses तो gross profit minus operating expense आपका आगया operating profit इसको थोड़ा सा दूसरे angle से भी देखें sales gross profit क्या होता है sales minus cost of goods sold minus operating expenses higher अब अब अगर मैं minus sign common ले लूँ तो this will be cost of goods sold plus operating expenses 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 अब ध्यान से देखें बैटा cost of goods sold and operating expense को हम combinedly नाम देते हैं operating cost क्या नाम देते हैं operating cost तो operating profit क्या हुआ एक formula sales minus operating cost करके भी हम अपना operating profits निकाल सकते हैं या तो gross profit minus operating expense से निकालिए या हम उसे निकाल सकते हैं कैसे sales minus operating cost इसके बाद हमें सीखना है net profits निकालना net profits कैसे निकालते हैं ध्यान से देखें जो भी आपके operating profits आए उसमें से अगर आप अपने non operating expense minus कर दें और add कर दें अपनी non operating incomes तो क्या आ जाता है अपका net profit operating profit minus non operating expense plus non operating income अब हमें पता है operating profit निकालने का formula बताओ क्या था फड़ा फट बढ़ा था कुछ आपने ये वाला sales minus cost of goods sold minus operating expense ऐसे करके हम अपने operating profit निकाल सकते हैं minus non operating expense plus non operating incomes अब यहां पर sales minus cost of goods sold minus operating expense अब ध्यान से देखे मैं क्या करूँ minus sign common ले रहा हूँ इन दोनों के बीच में operating expense तो यह minus minus plus non operating expense plus non operating incomes लिख सकता हूँ भाई हम यहां मैंने minus sign common ले लिया ना तो minus sign common ले लिया ब्रैकेट ले लिया तो यह minus minus यहां plus हो गया अब अगर आप देखें sales minus cost of goods sold can I say it's gross profits हाया ना gross profit minus operating expense plus non operating expense को हम combinedly बुलाते हैं indirect expense क्या कहलाते हैं? indirect expense plus non operating incomes ठीक है तो एक formula जो आपको ध्यान रखना है वो यह for computing the net profit and दूसरा formula जो अपको ध्यान रखने that is gross profit minus indirect expenses plus non operating incomes जो है वो आपकी क्या हो जाती है? net profits यह हो क्या आपका तो हमने भी तीनो तरह के profit निगालने सीखे किस तरह के से हम तीनो अपने net profits निकाल सकते हैं अब भगसत होता है कि तीन profit निकाल ली क्यों जाते हैं? क्या इसके पीछे purpose है? मैं अब थोड़ा सापको इसके बारे में बता दूँ देखो बेटा suppose आपको छोटा सा example देता हूँ आप एक 10 रुपे क्या कोई pen purchase करके लिए है ठीक है? और उसको आप रुपीज 20 के हिसाप से sale कर ला हूँ तो आपने कितने कमाया उस पे? मोटा मोटा that is the रुपीज 10 gross profit हम उसको नाम दे देते हैं simple सा अब suppose यह जो आप 10 रुपे कमा रहे हूँ ठीक है gross profit आपने कमाया आपने साल भर में 1000 पिन बेचे तो आपने total कितने कमाली बता हूँ 10,000 यह आगया total gross profit yes or no अब वैसे देखा जाए तो यहर 10 की चीज आके 20 में बिकरी है 1000 पेन बिकरें बहुत है ठीक है 10,000 पिन कमा रहे हैं कोई गलत नहीं बट आपने देखा कि इसको बेचने के लिए आपने एक staff रखा हुआ है और उसकी साल भर की salary staff salary आपकी चली गई 25,000 रुपए ठीक है तो ultimately आप 15,000 रुपए के operational loss में हो हाई है न यह चलो मैं और simplify करके समझाता हूँ आपको suppose उसकी staff की salary जो है वो चली गई 8,000 रुपए मतलब यह 10,000 रुपए purely आपकी jam में नहीं बच रहे आप जो है ultimately जो business करके कमा पा रहे हो वो कितना कमा पा रहे हो जो आपके operating profit आए business करके वो कितने आए है 2000 operating profit के basis पर ही कोई भी business के अंदर decision making ली जाती है कि whether हमें business continue रखना चाहिए या उसे shutdown कर देना चाहिए अब suppose हुआ क्या इस साल कुछ abnormal loss हो गया मतलब आग वाग लग गई और उसकी वजह से आपको 3000 का फटका लग गया तो आपके operating profit थे 2000 बट क्योंकि आपका abnormal loss हो गया कितने का 3000 का तो आपके जो net profit है वो negative आगा है कितने आगा है 1000 होगा तो क्या business बंद कर दोगे नहीं जो net profit है इसके basis पर हम decision making नहीं लेते हैं decision making हम लेते हैं अपने operating profit के basis पर कि हमें business करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अगर यह हमारे positive आ रहे हैं तो definitely we will continue with the business तो considering these three हम तेन तरह की ratios निकालेंगे सबसे पहले one is gross profit ratio which is gross profit upon net sales into hundred बड़े ध्यान से देखना next हम निकालेंगे operating profit ratio that is operating profit upon net sales into hundred or net profit ratio which is net profit upon net sales into hundred और सबसे ज्यादा इसमें generally कौन सी ratio आएगी gp ratio उससे छोटी क्या होगी आपकी operating profit ratio gp ratio बढ़ी होगी equal to भी हो सकती अगर operating expenses 0 है but equal to लगता निया होगी कभी और उससे छोटी होगी हमारी क्या net profit ratio equal to a sign जो मैं नीचे डाल रहाँ वो कब हो सकता है बताओ gp ratio operating profit ratio के equal हो सकती है हो सकती है अगर operating expense 0 हो जाए same way यह दोनों equal हो सकते है अगर non operating expense यह non operating income 0 हो जाए पट जो general relationship है वो आपका यह set होगा चले इसके बाद अब next video के अंदर आते हैं और बाते discuss करते हैं जब तक आप एक बार यह सारा समझी है अच्छे से थोड़े जाला formula हो गए है अच्छे से एक बार इसे दिमाग के अंदर सारा का सारा बिठा लीजे क्योंकि अगले पार्ट को करने के लिए सारी बाते दिमाग में एक दाम अच्छे से set होनी चाहिए Hello friends, चले अभी हमने profitability ratio उसमें क्या क्या सीख लिया gross profit ratio निकालना, operating profit ratio निकालना and net profit ratio अब मैं कुछ relationship की बात करने जा रहा हूं ध्यान से देखिए see gross profit ratio plus cost of goods sold ratio is always equals to 100 अब यह क्या है sir cost of goods sold ratio कहां से आगए और अब क्या भी सकते हो कि हमारे इसले बस में नहीं है see cost of goods sold ratio क्या होती है ऐसा मत को हमारे स्लेवस में नहीं है स्लेवस में सब कुछ है cost of goods sold ratio is cost of goods sold divided by net sales multiply by 100 तो अगर मैं दुनों ratio को add करूँ जैसे अगर आप देखे gross profit ratio क्या होगी gross profit upon net sales into 100 cost of goods sold ratio क्या है cost of goods sold divided by net sales into 100 समझा रहा हम से अब अब दोनों में 100 common है हाँ या नू 100 is common तो यहां पर gross profit by net sales और यहां पर cost of goods sold by net sales अब net sales अब common है तो gross profit plus cost of goods sold हाँ या नू and tell me gross profit plus cost of goods sold क्या होता है बिशरमो जी हाँ that is net sales itself so net sales by net sales और into 100 तो देखो कितना बचा अपका 100 बचा यह तो मैंने आपको ऐसी बता दिया मेन आपको यह ध्यान रखना है क्योंकि कई बार exam में one mark cushion आ जाता है कि cost of goods sold ratio 70% है तो what will be the GP ratio so answer will be 30% लिखके दिखाऊ if exam में आया वा question है if cost of goods sold ratio is 70% then what will be the gross profit ratio तो आपने लिख दिया gross profit ratio जो है बोलो 30% होगे ठीक है क्यों क्योंकि दोनों को plus करके 100 आता है same with there is another relationship operating profit ratio plus operating ratio operating operating ratio जिसको हम operating expense ratio भी बोलते है जी हाँ operating sorry operating cost ratio एक ही बात है यह भी हमेशा किसके equal होते है 100 के equal होते है operating cost ratio कैसे निकलती है या operating ratio कैसे निकलती है तो operating ratio is operating cost divided by net sales into 100 ठीक है और operating cost में क्या क्या आता है cost of goods sold plus operating expenses बताया था भी लास्ट वीडियो में है भूल जाते हो चलो बताव operating expenses में क्या क्या आता है selling and distribution expense और यहाँ पर office and admin expense याद आ रहा है सब चेक है तो इस पर भी question आ जाता है exam में if operating ratio is 80 percent what will be operating profit profit ratio ratio so answer is price 20 20 percent on sales और नीचे आपको sales दी हुई है 10 lakh तो आप सीधे gross profit निकाल सकते हो कैसे 10 lakh का 20 कितना हो गया 2 lakh कोई दिक्कत नहीं है case 1 case 2 अगर आपको given है gross profit is 20 percent on cost और नीचे आपको cost of goods sold given है 8 lakh तो भी आपको दिक्कत नहीं आप सीधे gross profit निकाल देंगे कैसे 8 lakh का 20 percent 1 lakh 60,000 ठीक है लेकिन अब जो बताने जारहूं ध्यान से देखना अब आपको दिक्कत होगे gross profit आपको given है 20 percent on cost जबकि cost of goods sold है sorry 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 sales है 10 lakh अब बताओ GP कैसे निगालोगे क्योंकि यहां तो यह on cost है उस पर आपको given क्या है sales तो एक तरीका बताने जा रहा हूं देहान से देखे when it is 20 percent on cost 20 percent on cost percent अट आगे नीचे 20 by 100 लिख सकता हूं can I say 20 percent on cost is nothing but plus 20 by 100 on cost percentage है नीचे 100 आगे इसका मतलब क्या समझते है अब यह बताओ कुछ नीचे समझते हैं बड़े वेश्रम हो 20 by 100 on cost का मतलब होता है कि 100 रुपे की cost पे 20 रुपे की कमाई हो रही है 100 रुपे की cost पे 20 रुपे की कमाई हो रही है तो अगर 100 रुपे की cost आ रही है और उस पे 20 रुपे की कमाई हो रही है 100 रुपय आपकी cost आ रही है और 20 रुपय आप कमा रहे हो तो बिटा एक बाद बता मुझे अगर cost तेरी 100 है और तू उस पे 20 रुपय का मुनाफ़ा profit कमा रहा है तो what will be the sales price है मुन्ने obviously the 120 एतना तो 4th 5th की मैं आपनी सिखा दिया था तो can I write 120 is the sales price तो यहाँ पर मैंने लिख दिया 20 by 120 on sales कैसे आया here this 20 is representing the profit कि 20 तो आपका profit ही है ठीक है और यह जो आपका 120 है यह 120 क्या दिखा रहा है sales value कि अगर 20 पटा 100 cost था तो उसको हम on sale convert कर सकते है कैसे cost में profit add क्या तो नीचे क्या गया sale अब नहीं तुम्हें समझ में आ तो रटना है तो ऐसे हो उपर वाला hazardous और नीचे plus कर के आ जाएगा रटना है तो समझना है तो उसका logic मैंने आपको समझा दिया तो कहना ही से 20 पटा 120 on sale अगर 20% on cost है एक और example दूँ चलो देखो suppose 5 by 16 on cost है तो बताओ on sale कितना होगा पांच hazardous इसका मतलब क्या है 16 की cost पे 5 का मुनाफ़ा हाया न तो 16 और 5 21 की sale हो गई 5 by 21 on sale एक और लो 3 by 8 on cost तो बताओ क्या होगा 3 by 11 on sale very good last 6 by 15 on cost बताओ 6 by 21 on sale वाइसर भी निकाल सकते हैं जी हाँ say 20 by 100 on sale है तो क्या मतलब इसका कि इतने की sale पे इतने का profit तो बताओ अगर आप कोई चीज़ कर रहे हो 100 रुपे की और उस पे आप 20 रुपे कमा रहे हो तो आपकी cost कितनी आएगी 80 आएगी yes or no तो यहां 80 और यहां 20 20 by 80 on cost चलो एक और example दो 5 by 14 on sale तो 14 5 यहां पर रहेगा और नीचे कितना जाएगा 9 suppose it's 8 by 17 on sale तो यहां कितना रहेगा हमारा 8 और नीचे 17 minus 8 कितना जाएगा 9 ठीक है तो cost से sale निकालना है तो add कर दो और sale से cost निकालना है तो minus sale से cost की तरफ जाना है तो क्या होगा minus जबकि cost से sales की तरफ आना है तो क्या होगा plus और रटने का तरीका भी चाहिए तो s मतलब sum c मतलब cut चलो अब इस स्यादा help नहीं कर सकता तो यहां पर देखो 20% on cost है sale है 10 लाग तो इसे sale में convert किया 20 बटा 120 तो gross profit निकल जाएगा 10 लाग का 20 बटा 120 वन लाग 66,667 रुपीस समझ में आया एक और example दूँ चलो discuss करते हैं चली एक और example देखें suppose gross profit हमें given है 25% on sale और cost of goods sold है 8 लाग ठेक है तो बताओ सबसे पहले से convert करना पड़ेगा if it is 25% on sale how much it will be on cost CO पर same यह sale price है यह profit है तो माइनस करके cost आएगी आया न तो अगर मुझे gross profit अब निकालना है तो इट विल बी 8,00,00,00 that is cost of goods sold multiply by 25 by 75 उसका 1 3rd 2,666,667 ठीक है चली इसके बाद एक दो example और दे रहा हूँ जो exam में generally आ जाते हैं कई बार ऐसे गया हो तो gross profit 33 by 1 by 3% on cost sales 10,00,00 बच्च के रहना रे रे पापा बच्च के रहना रे रे रहाना ज़र देखो 33 by 1 by 3% इसको हम लिखते है 1 by 3 on cost क्यों लिखते हैं अच्च देखो गोई बताये तो 33 by 1 by 3% 99 plus 1 कितना हो गया 100 by 3% mixed fractions already percentage अटाओ 1 by 100 आ गया तो कितना आ गया 1 by 3 ठीक है अब अगर GP आपका 1 by 3 है on cost तो बताओ on sale कितना होगा 1 by 4 on sales हाया न तो gross profit कैसे निकलेगा 10 लाग 1 by 4 कितना आ गया 2,50,000 तो बस अभी तक आपका मोल मंतर इतना ही है कि अगर on cost given है तो convert और हमारे पास sales हैं तो उसे on sale convert कर लो and vice versa कि अगर आपके पास sale पर given है बट question में cost है तो आप उसे cost में convert करो और कैसे करना है वो मैंने आपको अच्छे से सिखा दिया समझ में आ रही है बात आपको नेक्स्ट पार्ट में इस वीडियो के मैं आपके साथ discuss करोंगा कुछ questions इसके उपर और कुछ hot questions high order thinking skills जो super duper hot होंगे जो आपको किसी भी book में देखने को नहीं मिलेंगे वो question until less आप मेरी book से नहीं कर रहे है आपको वो नहीं मिलेंगे तो वो question video बड़े ध्यान से देखना गली उससे पहले आपके हां तक सारे concepts अच्छे से होने चाहिए thank you so much hello friends चले अभी हमने profitability ratios में क्या क्या सीख लिया gross profit ratio निकालना operating profit ratio निकालना and net profit ratio अब मैं कुछ relationship की बात करने जा रहा हूं ध्यान से देखिए see gross profit ratio plus cost of goods sold ratio is always equals to 100 अब यह क्या है sir cost of goods sold ratio कहां से आगए और अब क्या भी सकते हो कि हमारे इसले बस में नहीं है then see cost of goods sold ratio क्या होती है ऐसा मत को हमारे slavis में नहीं है slavis में सब कुछ है cost of goods sold ratio is cost of goods sold divided by net sales multiplied by 100 चेक है तो अगर मैं दुनों ratio को add करूं जैसे अगर आप देखें gross profit ratio क्या होगी gross profit upon net sales into 100 cost of goods sold ratio क्या है cost of goods sold divided by net sales into 100 समझा रहा हम से अब अब दोनों में 100 common है हाँ या नहीं 100 is common तो यहां पर gross profit by net sales और यहां पर cost of goods sold by net sales अब net sales common है तो gross profit plus cost of goods sold हाँ या नहीं and tell me gross profit plus cost of goods sold क्या होता है बिशर्मों जी हाँ that is net sales itself so net sales by net sales और into 100 तो देखो कितना बचा अपका 100 बचा यह तो मैंने आपको ऐसी बता दिया में आपको यह ध्यान रखना है क्योंकि कई बार exam में वनमा कुशन आ जाता है कि अगर cost of goods sold ratio 70% है तो what will be the GP ratio so answer will be 30% लिखके दिखाऊं if exam में आया हुआ कुशन है if cost of goods sold ratio is 70% then what will be the gross profit ratio तो आपने लिख दिया gross profit ratio जो है below 30% होगे ठीक है क्यों क्योंकि दोनों को plus करके 100 आता है same भी देर जा another relationship operating profit ratio plus operating ratio operating ratio जिसको हम operating expense ratio भी बोलते हैं जी हां operating sorry operating cost ratio operating cost ratio एक ही बात है यह भी हमेशा किसके equal होते हैं hundred के equal होते हैं operating cost ratio कैसे निकलती है यह operating ratio कैसे निकलती है तो operating ratio is operating cost divided by net sales into hundred ठीक है और operating cost में क्या क्या आता है cost of goods sold plus operating expenses बताया था भी लास्ट वीडियो में हैं भूल जाते हो चलो बताओ operating expenses में क्या क्या आता है selling and distribution expense और यहाँ पर office and admin expense याद आ रहा है सब चेक है तो इस पर भी question आ जाता है exam में if operating ratio is 80% what will be operating profit ratio? so answer is operating profit ratio कितना होगा बताओ बुलो बुलो जी हाँ कितना होगा? 20% समझ मैं आई आपको कोई दिक्कत चलो अब एक concept चिखाने जा रहा हूँ उसके बाद कुछ questions लेते हैं 10 lakh तो आप सीधे gross profit निकाल सकते हो कैसे? 10 lakh का 20% कितना होगा? 10 lakh कोई दिक्कत नहीं है case 1 case 2 अगर आपको given है gross profit is 20% on cost और नीचे आपको cost of goods sold given है 8 lakh तो भी आपको दिक्कत नहीं है सीधे gross profit निकाल देंगे कैसे? 8 lakh का 20% 1 lakh 60,000 ठीक है? लेकिन अब जो बताने जारहों ध्यान से देखना अब आपको दिक्कत होगी gross profit आपको given है 20% on cost जबकि cost of goods sold है sorry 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 sales है 10 10 lakh अब बताओ GP कैसे निगालोगे क्योंकि यहां तो यह on cost है उस पर आपको given क्या है? तो एक तरीका बताने जा रहा हूँ देहान से देखे when it is 20% on cost 20% on cost percent अट आगे नीचे 20 by 100 लिख सकता हूँ can I say 20% on cost is nothing but 20 by 100 on cost percentage अट आया नीचे 100 आगे इसका मतलब क्या समझते अब यह बताओ कुछ नहीं समझते यह बड़े वेशन हो तो अगर 100 रुपे की cost आ रही है और उस पे 20 रुपे की कमाई हो रही है 100 रुपे आपकी cost आ रही है और 20 रुपे आप कमा रहे हो तो बिटा एक बाद बता मुझे अगर cost तेरी 100 है और तू उस पे 20 रुपे का मुनाफ़ा profit कमा रहा है तो what will be the sales price है मुन्ने obviously the 120 यतना तो 4th 5th की मैं आपनी सिखा दिया था तो can I write 120 is the sales price तो यहाँ पर मैंने लिख दिया 20 by 120 on sales कैसे आया हो here this 20 is representing the profit कि 20 तो आपका profit ही है ठीक है और यह जो आपका 120 है यह 120 क्या दिखा रहा है sales value कि अगर 20 बटा 100 cost था तो उसको हम on sale convert कर सकते है कैसे cost में profit add क्या तो नीचे क्या गया sale अब नहीं तुम्हें समझ मैं तो रटना है तो ऐसे हो उपर वाला hazardous और नीचे plus कर क्या जाएगा रटना है तो समझना है तो उसका logic मैंने आपको समझा दिया तो कहना ही से 20 बटा 120 on sale अगर 20% on cost है एक और example दूँ चलो देखो suppose 5 by 16 on cost है तो बताओ on sale कितना होगा पांच है इसका मतलब क्या है 16 की cost पे पांच का मुनाफ़ा आया न तो 16 और 5 21 की sale हो गई तो पांच बटा 21 on sale है कोड़ लो तीन बटा 8 on cost तो बताओ क्या होगा तीन बटा 11 on sale very good last 6 बटा 15 on cost बताओ 6 by 21 on sale वाइसर वर्स अभी निकाल सकते हैं जी हाँ say 20 by 100 on sale है तो क्या मतलब इसका कि इतने की sale पे इतने का profit तो बताओ अगर आप कोई चीज़ sale कर रहे हो 100 रुपे की और उस पे आप 20 रुपे कमा रहे हो तो आपकी cost कितनी आएगी 80 आएगी yes or no तो यहाँ 80 और यहाँ 20 20 by 80 on cost चलो एक और example दो 5 by 14 on sale तो 14 5 यहाँ पर यह रहेगा और नीचे कितना आजाएगा 9 suppose it's 8 by 17 on sale तो यहाँ कितना रहेगा हमारा 8 और नीचे 17 minus 8 कितना आजाएगा 9 तो cost से sale निकालना है तो add कर दो और sales से cost निकालना है तो minus sales से cost की तरफ जाना है तो क्या होगा minus जबकि cost से sales की तरफ आना है तो क्या होगा plus और रखने का तरीका भी चाहिए तो s मतलब sum c मतलब cut चलो अब इस स्यादा help नहीं कर सकता तो यहाँ पर देखो 20% on cost है sale है 10 लाग तो इसे sale में convert किया 20 बटा 120 तो gross profit निकल जाएगा 10 लाग का 20 बटा 120 1,666,667 रुपीस समझ में आया एक और example दो चलो discuss करते हैं चले एक और example देखें suppose gross profit हमें given है 25% on sale और cost of goods sold है 8 लाग तो बताओ सबसे पहले से convert करना पड़ेगा if it is 25% on sale how much it will be on cost co पर same यह sale price है यह profit है तो तो माइनस करके cost आएगी आया न तो अगर मुझे gross profit अब निकालना है तो इट विल बी 8,00,00,00 that is cost of goods sold multiply by 25 by 75 उसका 1 3rd 2,666,667 चले इसके बाद एक दो example और दे रहाँ जो exam में generally आ जाते हैं कई बार ऐसे गयों तो gross profit 33 by 1 by 3% on cost sales 10,00,00,00 बच्च के रहना रे रे पापा बच्च के रहना रे नहां जा देखो 33 by 1 by 3% इसको हम लिखते हैं 1 by 3 on cost क्यों लिखते हैं अच्च देखो को ही बताया तो 33 by 1 by 3% 99 plus 1 कितना हो गया 100 by 3% mix fractions already percentage अटाओ 1 by 100 आ गया तो कितना आ गया 1 by 3 ठेक है अब अगर GP आपका 1 by 3 है on cost तो बताओ on sale कितना होगा 1 by 4 on sales हाया न तो gross profit कैसे निकलेगा 10 लाक एक बटाओ चार कितना आ गया 2,50,000 तो बस अभी तक आपका cost में convert करो और कैसे करना है वो मैंने सार आपको अच्छे से सिखा दिया समझ में आ रही है बात आपको next part में इस वीडियो के मैं आपके साथ discuss करोंगा कुछ questions इसके उपर और कुछ hot questions high order thinking skills तो super duper hot होंगे जो आपको किसी भी book में देखने को नहीं मिलेंगे वो questions investment या हम बोल सकते है return on capital employed जो किसका दूसरा नाम है return on capital employed अब इस ratio को समझने से पहले हमें कुछ basic चीजों को समझना पड़ेगा तो उस पर एक एक करके मैं आपके साथ discussion कर रहा हूँ जब हमारा base पूरा ready हो जाएगा तो उसके उपर हम return on investment की toppings करेंगे मतलब उसे समझने की कोशिश करेंगे ठीक है जी चले तो सबसे पहले हमें इसमें समझना है एक चीज the types of investment types of investment देखो business जो है generally दो तरह की investment करता है कोई भी business generally दो तरह की investment करता है one the trading investment or second the non-trading investment non-trading investment trading investment कौन सी होती है business की ऐसी investment जिससे purpose होता है purpose is to generate regular business income regular business की income आती रहे और उसे हम कभी भी cash में convert कर सकते हैं ऐसी कोई भी investment अगर business ने कर रखी है तो वो उसके लिए trading investment है बट non-trading investments क्या होती है ऐसी investment जिनका मकसद regular income generate करना नहीं होता purpose is not to generate regular business income rather to generate capital gains capital gains मतलब long term में उनको बीच कर या redeem करके एक अच्छा मुनाफ़ा कमाना एक अच्छे profits कमाना regular income नहीं चाहिए date to day basis वाली income नहीं चाहिए एक long term के बाद एक अच्छे profits हमें चाहिए ऐसी अगर कोई इस मकसद से investment की जाती है तो उसे non-trading investment कहते हैं दिखी business ही classify कर पाएगा कि वो कोई investment कर रहा है तो वो trading purpose से कर रहा है उसको या उसको non-trading purpose से किया जा रहा है ठीक है हमारे पास तो जब तक question में information नहीं होगी हम कुछ भी नहीं कह सकते business अपने आप classify करेगा कि अगर वो investment कोई कर रहा है और से उसका मकसद regular business income generate करना है तो वो से trading कहेगा otherwise क्या कहेगा non-trading अब जो भी situation होगी उसके basis पर हम समझते हैं उसे trading या non-trading but अगर हम देखें तो balance sheet के point of view से जो हमें balance sheet है उसके अंदर हम investment को दो category के अंदर divide करते हैं one is current investment and one is non-current investment one is current investment and second is non-current investment देखें ये जो है ये balance sheet के point of view से current investment हम किसको बोल देते हैं investment for one year या उससे कम जो investment होती है उसे हम बोलते है current investment non-current investment क्या होती है ऐसी investment जो होती है एक साल या एक साल से जाला के लिए उसको हम non-current बोल देते हैं चेक है जो business genuinely करता है या तो वो trading non-trading होती है ये किसके point of view से है business point of view और जो आपने second bifurcation बच्चो मेरे साथ सीखा वो किस point of view से सीखा balance sheet point of view से अब बड़े ध्यान से मेरी एक एक बात सुनना देखो काईदे से तो trading investment जो है it can be both current as well as non-current same way non-trading investment can be both current as well as non-current ठीक है लेकिन एक general perception मान ली जाती है कि trading current है और non-trading non-current है बट यह कहना भी गलत है ध्यान से देखे मैं आपको क्या बोलना चाह रहा हूँ एक एक चीज trading investment can be both current as well as non-current ठीक है जी similarly non-trading investment can be both current as well as non-current investment ठीक है यह बात ध्यान रखिएगा hopefully आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं है देखे लेकिन कभी भी question में बहुत rare आपको given होता है trading और non-trading में bifurcation तो अगर question में कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो always assume non-current investment as non-trading क्योंकि generally इसलिए बोल रहा हूं मैं यह बात क्योंकि अगर trading होती है तो mostly chances होते हैं कि वो एक साल के अंदर ही cash में convert कर ली जाए बहुत short term period trading का मतलब यह यह business income का मतलब यह यह तो इसलिए आप यह मानिए कि non-current investment जो है वो क्या है non-trading अगर question में कुछ नहीं लिखा हुआ and assume current investment as trading investment current investment को आप क्या मानेंगे trading investment अगर कुछ भी question में mention नहीं है if nothing is specified in question बट अगर question में कुछ mention है तो आपको फिर उसी तरीके से deal in करना पड़ेगा hopefully आपको मेरी बात यहां तक सारी की सारी clear है ठीक है अब यह सारी बाते में आपको क्यों बता रहा था इसके पीछे मकसद क्या था अब मैं उसके ओपर आता हूँ देखे there is a word capital employed capital employed का मतलब क्या होता है capital employed का मतलब होता है amount invested in business जो amount आपने business में invest किया हुआ है उसको हम बोलते है क्या capital employed अब business में जो पैसा invest होता है या तो fixed assets में होता है yes or no fixed capital जिसको हम बोलते हैं या वो होता है working capital के अंदर किसमे working capital तो इसका जो दूसरा formula बनता है वो क्या बना fixed asset plus current asset minus current liability current asset minus current liability ठीक है और अगर current investment है ट्रेडिंग तो by default वो current asset में included है मतलब आप लिख दो including trading investment और अगर उसमें वो specifically given नहीं है तो आप एक और चीज़ लिख सकते हो कि fixed asset plus current asset minus current liability plus non current investment बट यह non current कब लेनी है only if it is trading अगर question में given है तो question में कुछ नहीं given तो non trading को non current को नहीं लेना क्योंकि non current को हम फिर क्या मानेंगे अपनी non current को हम मानेंगे non trading investment यह तब ही लेना है non current को जब वो specific भी बोले कि non current investment जो है आपकी वो trading investments है यह बात आप ध्यान रखिएगा और अगर current investments given है तो current investments को अगर वो बोलता है कुछ नहीं लिखा हुआ तो हम क्या मानते हैं कि वो trading investments है yes or no और current investment already current assets में included होती है तो basically आपको hopefully जो मैं बताना चाह रहा यहां तक सारी बाते वो clear है कि capital employed है fixed asset plus working capital या fixed asset plus current asset minus current liability जिसमें trading investment include है बट अगर non current investment को उसने specify कर रखा है कि वो trading investment है तो उसे आप यहां पर आप separately include करेंगे ठीक है जी यहां तक आपको किसी भी तरीके का कोई भी doubt नहीं होना चाहिए अब इसी चीज को हम दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं किस तरीके से ध्यान से देखें देखों अगर हम इसे liability side से देखें तो जो भी shareholders fund का पैसा है shareholders funds ठीक है sharehold fund का जितना भी पैसा है या जितनी भी हमारी non current liability है business में पैसा तो यहीं से आएगा न भी या तो shareholder लगाएंगे हाया न या loan की form में आएगा that is the non current liability अब देखों यह तो आगया total funds in business total funds in business but जरूरी नहीं है कि total funds in business जो आए वो सारे business में ही लगे होंगे हो सकता है कि उसमें से कुछ पार्ट हमने लगा रखा हो non trading investment में किसमें लगा रखा हो non trading investment के अंदर might be तो उस situation के अंदर जो हमारा formula develop होगा वो क्या होगा shareholders fund plus non current liability और अगर किसी भी तरीके से हमने पैसा लगा रखा है non trading investment में कुछ भी इसमें से तो वो हम क्या कर देंगे minus टेक है trading investment में लगा रखा है तो minus करने की ज़रूरत नहीं है बट अगर non trading में लगा रखा है तो हम उसे minus से करेंगे तो इसका formula बना shareholder fund plus non current liability minus non trading investment और generally non trading कौन सी होती है यह होती है आपकी non current investment अब मैं आपको एक चोटे से example से सारी चीज़े समझाता हूँ यह जितनी भी confusion आपको create हो रही है suppose एक balance sheet हमारे पास है equity and liability shareholders fund हमारे पास है उसमें 10 लाग के non current liability हमारे पास है 5 लाग की current liability है उसमें हमारी 8 लाग की तो यह हो गया कितना 23 लाग ठीक है assets में अगर हम बात करें तो suppose हमारे पास है non current assets ठीक है उसमें ध्यान से देखना बेटा मैं सब चीज़े ले रहा हूँ fixed assets है आपके पास say 8 लाग के ठीक है non current investment है आपके पास 2 लाग की current assets current assets आपके पास है say 13 लाग के ठीक है तो यह भी हो गया 23 लाग case 1 आपको कोई information given नहीं है non current investment की no other info ठीक है और case 2 मैंने आपको ले लिया की non current investments are trading investments यह मैंने आपको बता दिया बड़े ध्यान से देखेगा तो अब सबसे पहले case 1 अगर कुछ भी नहीं गिया हुआ तो हम क्या करने वाले हैं जो हमारा fixed assets plus working capital है वो ही क्या होगा capital employed fixed assets plus working capital अब fixed assets कितने हमारे पास आठ लाग ठीक है और working capital के लिए तेरा लाग माइनस आपका आठ लाग current liability तो आठ लाग कितना हो गया तेरा लाग हो गया this is the capital employed यहाँ पर हमने क्या किया assume किया case 1 के अंदर कि जो non current investments हैं वो आपकी non trading investments हैं क्या माना हमें क्योंकि कुछ उसने नहीं बताया था तो हम यहीं मानेंगे न ठीक है अब इसी को अगर हमें liability side से निकालना है तो shareholders fund plus non current liabilities minus non current investment मानिक कब होंगी जब हम इसे non trading मानते हैं तो आप देखे 10 लाग जमा 5 लाग minus 2 लाग तो ultimately देखेंगे अब यहां पर भी answer आपका कितना आता है 13 लाग यह कब जब हमने non current investment को क्या माना non trading investment case 2 और अगर नहीं लिया होगा तो हमें यहीं मानना भी है case 2 अब non current investment trading investment अगर उसने specifically बोल दी तो आपकी जो capital employed है इसका formula क्या होगा fixed assets plus working capital plus non current investment तो यहां पर 8 लाग plus 13-85 लाग और यह 2 लाग कितना हो जाएगा आपका 15 लाग ठीक है इसके बाद shareholder fund plus non current liability यह आपका 10 लाग plus 5 लाग कितना 15 लाग ठीक है क्योंकि case 2 में non current investment जो है वो trading investment है तो आपको उसे यहां minus करने की ज़रुवत नहीं है याद रखना आपको हमेशा non current investment में ही फसाएगा वो या तो बता देगा वो trading है या बता देगा वो non trading है अगर कुछ नहीं बताया तो आपने उसे हमेशा क्या मानना है non trading investments ही मानना है तो आपने सबसे पहले अभी तक मेरे साथ सीख लिया कि capital employed किस तरीके से हम निकालते है ठीक है अब next part में मैं आपके साथ बात करूँगा ratio के उपर ठीक है जी वीडियो पसंद आई तो don't forget to like it inform your maximum friends and you can also rate us on google just type चंदन पो अब हम बात करते है return on investment की या return on capital employed की कैसे निकलता है return on investment या return on capital employed earning before interest in tax divided by capital employed multiply by 100 और but obviously जितनी ratio higher आएगी उतना ही better होगा क्यों अरे निकम्मो जितना return ज्यादा है उतना अच्छा है न तो higher is better चली अब capital employed आप निकालना सीख चुके हैं earning before interest in tax जिसको मैं short में EBIT बोलता हूं वैसे तो कई बार question में straightforward given होता है but नहीं given तो हमें कुछ बाते ध्यान रखने है क देखें EBIT में से हम सबसे पहले interest minus करते हैं interest on debts तो हमारा आता है earnings before tax उसके बाद minus किया जाता है tax paid ठेक है तो यह आता है earnings for shareholders जो बच जाता है वो earning किसके लिए है shareholders के लिए अब जड़ा ध्यान से कुछ बाते समझेगे गवेटा जब हम capital employed की बात करते हैं तो उसके अंदर हम दोनों बाते लेते हैं चाहे वो equity का पैसा लगा हुआ है मतलब equity से better word use करता हूँ चाहे वो shareholder का पैसा लगा हुआ है चाहे वो पैसा लगा हुआ है loan के थूँ debt के थूँ तो इसी लिए हम यहाँ पर earning for shareholder नहीं लेते क्योंकि capital employed में shareholder का भी पैसा लिया जाता है और debt का भी लिया जाता है तो सिर्फ earning shareholder की नहीं लेनी जो interest है interest क्या है earnings against debt या earnings for lenders जिन्होंने हमें debt दिया हुआ है तो इन दोनों को ही consider करना होता है इसलिए हम यहाँ पर क्या लेते हैं earning before interest and tax समझ में आ रहा है आपको क्योंकि capital employed includes both shareholders as well as debt funds therefore instead of taking only earnings of shareholder we will take the EBIT which includes both earning of shareholders as well as of lenders अब ध्यान से देखें अगर यह straight forward given है तो ठीक है otherwise कई बर हो सकता है आपको earnings for shareholder given हो और आपको सारी चीज़ें निकालनी पड़ें तो कैसे क्या होगा ध्यान से देखें उससे पहले आपको बता दूए earning for shareholders को हम earnings after tax भी क्याते हैं तो see अगर आपके पास earnings after tax है और आपको निकालना है earnings before tax क्या निकालना है earnings before tax that is EBIT तो कैसे आप इसे निकाल सकते हैं ध्यान से देखें जो भी earning after tax आपके पास है divide by 100 minus tax rate into 100 for example आपको बताया गया कि earning after tax जो है that is 120,000 ठीक है and tax rate जो है वो है आपका 40% तो आप earning before tax निकालिए तो कैसे होगा ध्यान से देखें एक लाग 20,000 है yes or no 100 minus tax rate is 40 into 100 तो एक लाग 20,000 divided by 60 into 100 तो यह आपका कितना होगे आपका 2,000,000 रुपे तो यह आगे आपका earning before tax चले यह आपने निकालना क्या सीख लिया earning before tax अब अब earning before tax में अगर हम add कर दें interest तो हमारा क्या जाएगा e-b-i-t ठीक है चलिए यह एक बड़ सारा note कर लीज़े फिर मैं आपको example से सारी चीज़े समझाता हूँ चलिए question लेता हूँ मैं आपके सामने दियान से देखे सुपोज हमें given है shareholders fund 10,00,00 रुपे फिर हमें given है 10% debentures 10,00,00 रुपे चेक है say apart from that हमें given है non trading investments 5,00,00 रुपे की earnings after tax have 5,00,00,00 रुपे tax rate है 50% आपको बोलो गया find return on investment बड़े अराम से था relax होके सारी चीज़ आपको समझ नहीं है सबसे पहले हमें पता है return on investment का formula क्या होता है ROI earning before interest in tax divided by capital employed multiply by 100 यह formula होता है see सबसे पहले मैं निकाल रहा हूँ capital employed hopefully आपको formula याद होगा shareholders fund plus debentures minus non trading investment जो non trading investments है वो इसमें से हम क्या कर देंगे minus कर देंगे trading होती तो करते नहीं करते good तो 10,100,000 जमा 10,100,000 चला, कितना हो गया about 15,200,000 रूपे healthy अब EBIT निकालना है बड़ हमारे पास क्या given है earning after tax सबसे पहले उससे ø B T निकालेंगे That is earning after tax hundred minus tax rate multiply by hundred तो ये था आपका कितना पांच लाख tax rate कितना है आपका 50% into hundred तो ये आपका कितना हो गया earning before tax हो गया आपका 10 लाख रुपए अब EBIT निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा earning before tax plus interest ये ही पता है था अब ये तो आपके पास 10 लाखा गया interest कहां से आएगा तो जो भी आपके पास debenture given था या bank loan होता इसकी जगा तो उसके साथ जो coupon rate है बेटा इसको interest rate मत बूला करो professionally it is known as coupon rate तो जो coupon rate है इसको आप इस पे apply करो तो interest का amount जो है 10% of 10 lakh कितना जाएगा एक लाख रुपे चेक है तो plus 1 lakh total आपका कितना आगया बिटा 11 lakh रुपे तो return on investment आप निकालेंगे 11 lakh divided by जी हाँ 15 lakh into 100 तो चेक करें इसे कितना आता है 11 divided by 15 this is 73.33% ठीक है तो this was the concept of return on investment with example हमने इसको देखा कि किस तरीके से सारी चीज़ा करनी है इसी के साथ आपका ये profitability ratios जो है वो सारी की सारी पूरी होती है अब हम next video के अंदर बात करेंगे next ratio पर most expectedly on solvency ratios चलिए उसी पर discussion कर लेंगे next video के अंदर हेलो फ्रेंड्स आपने मेरे साथ return on investment देख लिया जिसको उमने return on capital employed भी बोला जिसका हमारा formula क्या था अब बिशर्म होई EBIT upon में capital employed in 200 अब देखो जब आप books को लेंगे तो आपको different different तरह की ratios और उसके अलग-अलग formula दिखाई देगे जो मैं आपको आपको बता रहा हूं सर्फ उतना focus आपको करने उससे जाला focus करने की ज़ुरत नहीं है प्लीज ध्यान से देखें हो सकता है आपको देखो अभी आपने return on capital employed पड़ा जिसका formula हमने क्या देखा earning before interest in tax चेक है upon में capital employed into 100 यही formula देखाऊ yes or no श्योव अब हो सकता है आपको एक formula दिखाए दे return on capital employed is equals to EBIT 1 minus tax rate upon में capital employed into 100 तो घबराने की ज़ुरत नहीं देखो इसको हम बोलते है return on capital employed pre-tax और इसको हम बोलते है return on capital employed post-tax तो अगर question में कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो आपको pre-tax ही लेके चलना है समझ में आई बात post-tax नहीं ले ना if nothing is specified in question assume it to be pre-tax आप अपने आप उसे pre-tax ही मानेंगे post-tax नहीं मानेंगे और यह मैं आपको बोदू यह कभी आपसे पूछा भी नहीं जाएगा समझ में बात pre-tax ही लेना है apart from that हो सकता है ROI return on investment का आपको एक दूसरा formula देखने को मिले नहीं आप उसे ignore करिये अगर देखने को मिल भी रहा है बोद हर सेम return on capital employed and return on investment समझ में बात चयो confusion clear है apart from that we have another ratios also that is return on assets देखे main ratio आपने कर ली अब आप जो मर जी कर सकते है return on assets क्या होता है this is basically assets पे क्या return आ रहा है earnings after tax earnings after tax को हम अगर divide कर देते है average total assets से किसे average total assets से into 100 तो यह आ जाता है हमारा what return on assets कि हमने अपने assets पे on an average कितना return लिया same way we have return on equity देखो जो formula बता रहा हूं जितने बता रहा हूं सर्फ इतने ही करने से ज़रादा करने की ज़रुवत नहीं otherwise confusion हो जाएगी बुक में थोड़ा सक्रबरसम procedure से है ignore it सिर्फ आप बुक के question देखे और कुछ नहीं देखना आपको इसका formula क्या होगा अर्णिंग आफ्टर टेक्स माइनस प्रेफरेंस डिविदेंट पॉन में इक्विटी शेर कापितल प्लस रिजर्वस इन्टो हंडडिड की इक्विटी को कितना रिटर्न मिला जिसको आप श्रॉट में बोल सकते हैं इक्विटी फंड ओल्ली इक्विटी फंड मींज इक्विटी शेर कापिल प्लस रिजर्व और उपर अर्निंग आविलेबल फॉर इक्विटी शेयर होल्डर समझ में एक ही बात है तो आए अब इसके उपर हम कोश्यत देखते हैं सिर्फ आपको थीन त्रेश्ट त्यार करने है, capital employed, return on asset, return on equity, return on capital employed ही same as return on investment, आपको अलग formula त्यार नहीं करना, चलिए question है आपके सामने, आपके book का ही, important question है, इसको त्यार करेंगे, आपके पास details है, सबसे पहले आपसे पूछा गया, return on assets आपको निकाल ले, तो return on assets का formula हमारे पास क्या होता है, earnings after tax divided by average total assets, यही formula आपको हमेशा use करना है, और कोई formula यूज करने की जोरत नहीं है, चेके, तो आईए, एक एक चीज़ देखें, earning after tax, सबसे पहले EBIT हमारे पास है, EBIT हमारे पास है, कितना, 10,00, रुपे, इसमें से हम minus कर देंगे, interest, interest expense है, 30,000 रुपे का, very good, यह भी उसने बता रहा है, 30,000 का interest expense हमारे पास है, तो हमारे पास बचा 9,70,000 रुपे, which is earning before tax, इसमें से हम minus कर देंगे, tax, tax कितना, 30%, तो 9,70,000 का 30%, होता है आपका 2,91,000, ठीक है, तो 970,000 minus 291,000 comes out to be 6,79,000, this is earning after tax, ठीक है, यह आगे आपके पास 6,79,000, 9,000, now average total assets हमें निकालने है, तो total assets in the beginning तो हमारे पास given है 8 लग, और इस बार के assets कितने होंगे, fixed assets plus current assets, yes or no, तो can I say that total assets are fixed assets plus current assets, fixed assets plus current assets, fixed assets हैं आपके, 5,00,000, current assets हैं आपके पास 2,00, तो total assets आपके कितने होंगे, 7,00, ठीक है, इसके बाद we have to find average total assets, which is 7,00,000 plus 8,00,000 divided by 2, अरे opening plus closing divided by 2, closing ये रहे, opening इसने बता ही रखे, 8 लग भई, तो हमारे पास हो गया, 7,00, 50,000, so 7,00, 50,000 into 100, so 6,00, 79,000 divided by 7,00, 50,000 into 100, 90.5%, first हो गया हमारा, बहुत simple है, कुछ निया, इसके अंदर, next है return on capital employed अपको निकालना है, return on capital employed, तो हमें क्या चाहिए बताओ, EBIT अपन में, capital employed into 100, जिसमें अब हमें EBIT तो पता लग चुका, earning before interest and tax, जो की हमारा कितना है, 10,00,000 है, capital employed हमको निकालना है, तो capital employed, हमें पता है, हमारे पास best formula क्या होता है, fixed assets plus working capital, yes or no, fixed assets plus working capital, तो fixed assets plus working capital के अगर आप बात करते हैं, तो fixed assets हमारे पास हैं, 5,00,000, and working capital is current asset minus current liability, तो can I say that 5,00,000, plus 2,00,000, minus 1,00,000, so this comes out to be 5,00,000, plus 1,00,000, comes out to be 6,00,000, so 6,00,000 into 100, so when you will solve it, divided by 60 into 100, this comes out to be 166.67%, this is our return on capital employed thereafter we have to find out return on equity return on equity is earning after tax minus preference dividend earning after tax divided minus में preference dividend divided by equity fund into 100 so now what is earning after tax we have 6,79,000 now what is the amount of preference dividend if you will see 6,00,00,00 का prep to insure capital है 10% तो 6,00,00 का 10% कितना हो गया 60,000 ये 60,000 समझ में आया है कैसे आया 10% of 6,00,00 that is 60,000 ठीक है divided by equity fund equity fund is equity shareholder कितने के हमारे पास 10,00,00 रुपे के तो we can straightforward write 10,00,00 into 100 so 6,00,00 79,000 minus 60,000 6,00,00 19,00 10,00,00 into 100 तो ये आपके पास आएगा divided by 10,00,00,00 61.9% तो ये था आपका return on equity तो आपने तीनो ratio निकालने इसके अंदर सीख ली प्लीज जितना बता रहा हूं इससे जादा ना करें अपने exam के लिए it is more than sufficient ठीक है इतना ही करना है इससे जादा आप बुक के सारे question करें बट बुक के formula पर focus मत करें बस मैं आपको ये बोलना चाहरा हूं समझ मैं इससे तरीके से करना है कोई नहीं चीज आपको adopt नहीं करने है हो सकता है different different चीज़े आपको given हो ignore it समझ मैं एडिया okay thank you so much चलिए आई बच्छो अब हम बात करते हैं rest of profitability ratios की सबसे पहले earning per share देखिए कभी भी आप company का SOPL देखेंगे statement of profit and loss तो उसके end में हमेशा earning per share compute की होती है earning per share जैसा की नाम ही अपने आप में suggest करता है कि एक share पर equity share earnings पर equity share earnings एक equity share पर earning हुई कितने कैसे निकले amount available for equity shareholders short में लिख रहा हूँ आप मत लिखना short में divided by number of equity shares अब amount available for equity shareholders क्या है अरे निकम्मों EVIT था याद करो उसमें से क्या minus किया था interest तो क्या आगया था हमारे पास earning before tax very good उसमें से क्या minus किया था tax तो हमारे पास क्या आगया था earning after tax उसमें से क्या minus करेंगे preference dividend तो हमारे पास उसको minus करके जो amount बचेगा वो है amount available for equity share holders यह amount जो है वो equity share holders के लिए available है इसको हम number of equity share से divide कर देंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा earning per share hopefully आपको यह clear है कि earning per share हमें किस तरीके से निकालना है hopefully इसमें अब आपको कोई doubt नहीं है चले next एक हमारे पास dividend per share देखो earning per share क्या है जो कमाया एक share के लिए but suppose हम अगर profits कमाते हैं suppose यह amount कुछ पी आया एक 10 lakh rupees आया तो सारा का सारा equity share holders को मिल नहीं जाता इसमें से हम क्या करते हैं कुछ amount transfer कर देते हैं reserves में और कुछ हम shareholders को देते है in the form of dividend for equity shareholders यह सो नहीं जो amount available है equity share है equity shareholders के लिए available but कुछ इसमें से business में retain किया जाता है in the form of reserves and बाकी हम equity shareholders को दे देते है as dividend तो next ratio भी मारी कुछ वैसी है dividend per share यह क्या है total dividend paid to equity shareholders divided by number of equity shares कि number of equity shares कितने है total dividend जितना पेकिया equity shareholders को इसको हम divide कर देंगे number of equity shares से तो हमारे पास क्या जाएगा dividend per share clear है यहां तक पकाश चली फिर next हमारे पास dividend payout ratio अरे dividend payout ratio क्या है नाम ही बता रहा है dividend payout कितना है suppose let us take an example हमारा 10 लाग रुपे केतना है equity shareholder के लिए इस में से हमने 6 लाग रुपे reserves में रखे और 4 लाग dividend बाटा तो हमने dividend कितना बाटा 40% yes or no 10 लाग में से 4 लाग 40% बाटा ना तो इसको कैसे निकालेंगे इसको आप निकाल सकते हैं amount available for equity shareholders denominator में उपर total equity dividend जो आपने पे किया 4 लाग पे किया अपन में 10 लाग 40% या और अच्छा तरीका अगर आपको लेना है तो dividend पर share divided by earning पर share इंटू में 100 किसी भी तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो hopefully EPS आपको clear है अभी मैं सब पर numerical ले रहा हूँ छेक्या है एक single यह छोटी-छोटी ratios है पहले से सब समझ लेते है अर्निंग पर share पर equity share कितनी कमाई हुई dividend पर share पर equity share कितना dividend गया तीसरा dividend payout ratio that is कि out of EPS हमने कितना dividend बाता चले एक question देखते हैं इसके उपर EBI 10% venture tax rate 10% preference share capital equity share capital dividend paid आपको सब कुछ निकालना EPS DPS dividend payout तो सबसे पहले बेटा EBIT हमारे पास है कितना 10 lakh उसमें से हम जो भी interest pay करना है कितना आएगा बताओ 20 lakh का 10% अब इतने आप expert हो चुके हैं यहां तक आते आते तो बचा कितना 8 lakh चाहिए इस इस अनिंग बिफोर tax माइनस कर देंगे आप tax 50% है आपका तो 4 lakh पचा कितना आपका 4 lakh इस इस अनिंग after tax इसके बाद आप preference dividend माइनस कर देंगे कितना जाएगा 10 lakh का 10% 1 lakh हाँ तो बचा कितना हमारा 3 lakh this is what amount available for equity shareholders equity shareholders के लिए जो amount available है यह होगा चाहिए अब हमें EPS निकालनी है पहले EPS के लिए क्या चाहिए amount available for equity shareholders divided by number of equity shares चेक है अच्छा number of equity shares के अगर हम given नहीं है तो face value हम 10 मन लेंगे तो this will be what 1 lakh shares so here it will be how much 3 lakh divided by 1 lakh that is rupees 3 per share okay thereafter we have dividend per share dividend per share so yes dividend कितना पे किया हमने 2 lakh रुपे टोटल equity dividend paid equity dividend paid divided by number of equity shares तो आपने equity dividend पे किया कितना 2 lakh how much shares we have 1 lakh तो dividend per share is rupees 2 per share okay thereafter we have dividend payout ratio जो कि आपको बताया था हाँ very good dividend per share by earning per share करके हम निकाल लेते हैं सबसे असान है earning per share into 100 so 2 by 3 into 100 comes out to be 66.67 percent तो ये था आपका तीनों ratio पे हमने एक छोटा सा question देखा hopefully आपको इसके अंदर कोई doubt नहीं और मेरी होते हैं ये दिखाती है market expectation market expectation मतलब market price per share divided by earning per share आप सीख चुके और market price per share आपको question में given होगा देखा होता क्या सुपोज दो companies है a limited और b limited ठेक है दोनों का सुपोज eps जो है वो 5 रुपे है पट इस company का जो market price चल रहा है per share वो चल रहा है 25 रुपे और इसका चल रहा है 100 रुपीज ठीक है तो अगर आप PE ratio निका लें इसमें तो 25 by 5 कितना आता है times निकलती है 5 times and this is 100 by 5 20 times देखो earning per share तोनों कंपनियों का सेम है eps per share कमाई दोनों कंपनिया सेम दे रही है लेकिन इसका share market में 25 का बिक रहा है इसका share market में 100 रुपे का बिक रहा है मतलब कहीं ना कहीं shareholders को इस company से उमीदेश जादा है market expectations P limited से जादा है as compared to A limited समझ में आया तो PE ratio जो होती है basically market expectations दिखाती है कि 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 company से market कितनी expectations रखती है और बहुत ही simple निकलता है market price per share divided by earning per share apart from that we have one dividend yield ratio dividend yield ratio मतलब कि अगर आप किसी company का share खरीते हैं तो dividend के form में आपको क्या percentage कमाई हो रही है suppose आपने किसी company का share खरीदा जिसका market price है 500 रुपे और उस company ने dividend दिया पूरे साल के अंदर dividend per share दिया उसने 10 रुपे तो आपने एक तरह से 10 रुपे कमाए है dividend की form में 200 रुपे लगाके तो आपने एक तरह से उस dividend yield कितनी मिली आपको 4% की आपके 200 रुपे पे आपको एक साल में 4% का return मिला तो dividend yield कैसे निकलेगी dividend per share divided by market price बहुत सिम्पल बहुत ही सिम्पल पर शेर ठीक है परनिक्सेज्च नर्ण पर शे Caitlin R Bass Samar 250 रुपेंश एकर इनूं एक एक सिम्पल भानिक्स twenty रुपे तो क्या earnings आई ही, समझ में आगे है, शो, thereafter we have earning yield ratio, इसमें हम, instead of taking dividend per share हम लेते है, earning per share, divided by market price per share, कि on an average, ठीक आपको नहीं मिला, बड़ company ने कमाया कितना, company ने suitably कमाया या नहीं कमाया, समझ मैं वह, तो यह था dividend yield कि shareholder को कितना return मिला, earning to shareholder in the form of dividend against amount invested, ठीक है, और जब कि यह क्या है, overall earnings against amount invested in a share, एक particular share में invest करके, उसके overall earnings हमें कितनी मिली, that is earning yield ratio, तो बहुत छोटी छोटी ratio है, PE ratio, market price by earning per share, जैस में market price given होगा, EPS निकालना आता है, dividend yield में market price given होगा, dividend per share आता है, same way earning yield ratio, जैके, last is market value to book value per share, कभी rare exam में पूछी जाए, तो नाम से ही पता लगता है, उपर लेना है क्या, जी हा, market value per share, और नीचे क्या लेना है, book value per share, book value per share हमारी क्या है, वैसे तो book value per share question में given होगी, बट अगर given नहीं है, तो आप इसे निकालेंगे कैसे, book value per share को, this will be assets for, यहाँ आप इसे ऐसे रिखिये, total assets minus all liabilities minus preference share capital, छेक है, all liabilities means current and non-current दोनों, छेक है, minus preference share capital divided by number of equity shares, इसे ऐसे आप निकाल सकते हैं, वैसे given ही होगी, नहीं given है, तो आप इसे ऐसे निकाल लीजे, तो यह आपने देखा ratios, किस तरीके से हमने इसे निकालना है, छेक है, एक बरफट आफट सारा का सारा, नोट करिए, फास्ट, चलिए, एक कोशन दिखते है, EBIT, tax rate, equity share capital, preferential capital, debentures, PE ratio, retained earning ratio, compute, earning per share, चलिए, कोई दिक्कत नहीं, earning per share, what we need, पहले आप कोशिश करिए, कोशन अपने हाप हो जाए, फिर उसे solution match करिए, amount, available for, equity shareholders, divided by, number of, equity, shares, now, what EBIT, we have, 30 lakh, इस में से हम, interest minus करेंगे, 15 percent adventure of 10 lakh, so, that is 1 lakh 50,000, so, this will be 28 lakh 50,000, yes or no, ठीक है, minus tax at the rate of 40 percent, 40 percent जो है वो tax होगा तो, 28 lakh 50,000 का 40 percent हमारा tax हाएगा, 28 lakh 50,000, multiply by 0.4, 28 lakh 50,000 का test, तो यह आगए आपका, 11 lakh 40,000 रुपे का जो है हमारा tax हाएगा, 28 lakh 50,000 minus 11 lakh 40,000, so, this comes out to be, 17 lakh 10,000 रुपे, 17 lakh 10,000 रुपे आगए, इस में से हम minus करेंगे, क्या, preference dividend, तो 25 lakh का, 12 percent, कितना हो गया, 3 lakh, तो 14 lakh 10,000, 14 lakh 10,000 is amount available for equity shareholders, now, number of equity shares की अगर हम बात करें, 10 रुपे face value लेते हैं, और यह 50 lakh है, तो सीधा में लिख दू, 5 lakh रुपे आगा, चेक है, तो 14 lakh 10,000 divided by 5 lakh, this is 2.82, पर share, ठीक है, तो 28 lakh 50,000 minus 40 percent minus 3 lakh 14, ठीक है, इसके बाद EPS निकल गया हमें, निकालना है, dividend per share, ओके, फिर है market price per share, देखो, retained earning ratio हमें given है 60 percent, इसका मतलब क्या है, कि जो भी हमारा EPS है, उसमें से हम 60 percent retain करते हैं, retain करते हैं, मतलब reserves में रखते हैं, यह आया समझ, जो यह आपके retained earning ratio है, कितनी है, 60 percent, कितनी है 60 percent, यह कैसे आया, इसका मतलब है कि जो भी हमारा EPS है, उसका 60 percent हम reserves में रखते हैं, तो EPS हमारा 2.82 है, उसका 60 percent अगर reserve में रखा जाता है, 2.82 का 60 percent, 1.692, जो है वो reserve में रखा गया, तो as a dividend per share, अगर हमने 2.82 earning per share है, उसमें 1.692 reserves में रखा है, उसको minus कर दें, तो हमने dividend per share कितना हमाता है, 1.128 per share, इसमें formula लगाने की ज़रुदा है, इसमें दूसरी तरी किसे सीधा सीधा निकल रहा है, अगर 2.82 में से, अगर आप retained कर रहो 60 percent, तो obviously dividend आप कितना पे कर रहो, 40 percent, 40 percent सीधा 2.82 का निकाल दो, formula की ज़रुदा ही नहीं है, दोसे तरीके से भी आप निकाल सकते हैं, उसमें ही आएगा, इसके बाद, we have market price per share, market price per share, यह निकालना है, तो we know very well that PE ratio, क्या होती है, market price divided by earning per share, so this is 15, earning per share we have 2.82, market price, so 15 multiplied by 2.82, that is 42.3 is the market price of share, okay, thereafter we have dividend payout ratio, dividend payout, तो उसे आपको निकालने की ज़रुद नहीं है, अगर 60 percent आपकी retained earning है, तो जो dividend payout है, आप उसे सीधे भी निकाल सकते हैं, 100 minus retained earning, तो अगर 160 percent वो है, तो यह आपकी 40 percent dividend payout ratio आगे, बाकि आप formula से करेंगे, तो भी हो same ही आएगा, चाहिए, retained earning ratio वैसे formula भी अगर आप देखना चाहें, कि इसका सर formula ही बता दो, तो EPS या amount available for equity shareholders और उपर आपका amount transferred to reserves in 200, ऐसे निकाल सकते हैं, thereafter, ESP हो गया, earning yield, बहुत simple, earning yield, कैसे निक लेगी बताओ, EPS upon my market price into 100, so what is the market price 42.3 और EPS is 2.82, 2.82 divided by 42.3 into, so comes out to be 6.67 percent, चाहिए, तो यह question एक थोड़ा सा important भी था, जो मैंने आपके साथ discuss किया, इसको बहुत अच्छे से prepare करने, और अब आप अपनी book का कोई भी question उठाके solve करना start कर सकते हैं, किसी भी तरह की कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, जितना मैंने आपको ratio में chapter में बताया है, it is more than sufficient from examination point of view, इससे ज़्यादा आपको prepare करने की ज़रत नहीं है, बुक का कोई भी question आप ना छोड़े, बुक के सारे questions आपको solve करने हैं, समझ मैं even, thank you so much, Hello friends, चलिए, आज हम start करने जा रहे हैं long term solvency ratio, जिसको हम सिर्फ और सिर्फ solvency ratios भी बोल देते हैं, देखो बिटा, इसमें एक बात ध्यान रखना, मैंने आपको short term solvency ratios बढ़ाई थी, वो अलग थी, short term solvency ratio, वो क्या थी बताओ, वो थी आपकी हां, बताओ कौन सी थी, current ratio and quick ratio, जिसको हमने combinedly नाम दिया था क्या, liquidity ratios, बट अगर आपसे solvency ratio बोला है सिर्फ तो इसका मतलब long term solvency ratio होता है, होता क्या है यह, क्या represent करता है, याद करो short term solvency ratio में हमने क्या पढ़ा था, ability of the organization to meet short term obligations, यहाँ पर क्या होगा, ability of the organization to meet long term obligations, obligations, कि long term obligations firm अपनी कितने तरीके से pay कर सकती है, ठीक है, timely वो pay हो पाएंगी या नहीं हो पाएंगी, including interest payments, और interest payments भी हम अपनी timely pay कर पाएंगे या नहीं pay कर पाएंगे, ठीक है, जितनी यह अच्छा आएगा, उतनी आपकी long term solvency position better है, अब इसमें कौन-कौन सी ratios हमें पढ़नी है, आइए देखते हैं, सबसे पहली ratio जो आपको पढ़नी है, that is the proprietary ratio, बहुत important है बीटा, सबसे ज़्यादा पूछे जाती है, क्या formula होता है, shareholders funds divided by total assets, बड़े in-depth तरीके से समझेंगे सारी चीज़ों को, कुछ भी उपर-उपर से नहीं पढ़ना, बड़े in-depth तरीके से, बस relax हो जाओ, काम मेरा आपको समझाना, सबसे पहली shareholders fund होते क्या है, shareholders funds, तो इसमें मैंने आपको पहली वीडियो में भी बताया था, क्या क्या हैगा, equity share capital, plus, preference share capital, plus, reserves, यह क्या है आपके shareholder fund, total assets, अरे निकमों यह तो खुद भी पता है आपको, non current assets, यह आप जसको current, आपने fixed assets भी बोल सकते हो, fixed assets plus investment, हाँ, तोनों तरह की investment चाहे वो trading यह non trading यहाँ कुछ आपको फरक नहीं करना, प्लस current asset, जब मैं बात करता हूँ non current asset की, तो उसके अंदर, अब इस ratio से exactly पता क्या चलता है, ध्यान से देखिए, suppose we have two organizations, one is a limited and second is b limited, ठेक है, दोनों के पास बेटा, suppose total assets हैं, 10,000,000 रुपे के, कितने के, 10,000,000, जिसमें की shareholder fund, जो है, इनके हैं 7,000,000 रुपे के और इनके हैं 2,000,000 रुपे के, तो ध्यान से समझो, तो अगर आप के नहीं से, a limited के पास जो total assets है, 10,000,000 के, 60,000,000 रुपे के तो इन्होंने अपने पैसे लगा रखे हैं, तो बाकी 3,000,000 रुपे, shareholder fund एक तरह से क्या होता है, owners fund, क्या होता है, owners fund, यह होता है न, owners fund भी बोलते हैं हम इसको, तो बाकी 3,000,000 रुपे, अपने debt से लेके लगा रखे हैं business में, जब कि इसने अगर देखें, तो 10,000,000 में से 2,000,000 रुपे, अपने खुद के लगा रखे हैं, तो बाकी जो 3,000,000 रुपे हैं, सौरी बाकी जो 8,000,000 रुपे हैं, वो इसने debt से लगा रखे हैं, तो बता हो, कौन सी company की position अच्छी है, A limited की या B limited की, तो आप कहेंगे sir A limited की, क्योंकि उस पे 10,000,000 के assets हैं, उसने 7,000,000 रुपे अपने पैसों से बना रखे हैं, 3,000,000 का asset flown है, जबकि इसमें, इस पे भी 10,000,000 के asset हैं, बट इसमें इसका खुद का पैसों सिर्फ 2,000,000 का है, 8,000,000 के debts हैं, तो यही property ratio बताती है, अगर आप निकाले, shareholder fund by total assets, 10,000,000 और यहां पे कितना हैं, 7,000, यहां पे 10,000, और यहां पे 2,000, तो आप देखे, 0.7 ratio 1, यहां पे 0.2 ratio 1, यह 0.7 ratio 1 क्या है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि, एक रुपे के total assets अगर हैं, तो उसमें से 0.7, मतलब 70 पैसे के assets, मेरे खुद के fund से लगे हुए हैं, खुद का पैसा लगा हुआ है owners का, जबकि यहां पर भी अगर एक रुपे के asset हैं, तो उसमें सर्फ 20 पैसे के जो assets हैं, वो owner fund से लगे हुए हैं, बाकी debt से लगे हुए हैं, तो बताओ यह ratio जितनी ज़ादा आएगी, उतना अच्छा है, yes or no, higher ना, पक्का, तो क्या पता लगता है इस ratio से, मैं यहां ब्राद लिखते था हूँ, सबसे पहली चीज पता लगती है, out of rupee 1 asset, how much assets are financed by own funds, पहली चीज तो यह पता लगी, second चीज आपको यह पता लगी, higher ratio is better as it indicates more usage of own funds, कि हमने अपने funds ज्यादा यूज कर रखे, अच्छा अब एक बार बता हूँ, दोनों company के directors आपके पास आते हैं, हमें loan चाहिए, तो आप किसको loan देना पसंद करोगे, A limited को या B limited को, obviously A limited को, क्योंकि A limited में बहुत कम debt as compared to B limited, तो higher ratio is better as it indicates more usage of funds, and provides flexibility to raise debts for for entity, entity जो है वो market से debts raise कर सकती है, तो जितनी जादा ratio आएगी proprietary ratio उतना अच्छा है, समझ मैं भान पक्का, अच्छा इससे आप एक चीज और निकाल सकते हो, क्या, यह तो सरफ आपकी understanding के लिए था जो मैंने किया, आप निकाल सकते हो इससे debts to total assets, क्या बोला मैंने, debts to total assets, ध्यान से देख, in fact ज्यादा बेटर अगर मैं बोलें तो total debts to total assets, total debts की जब मैं बात करता हूं तो इस इंक्लूट्स बोथ, current liability as well as non current liability, दोनों इसके अंदर आते हो, non current liability क्या होता है sir, निकम्मों भूल गए, क्या बताया था, long term borrowings जी है, पुरा तो नहीं मानते निकम्में बोलता हो, आदेत है मेरी, देखो वही एक बाह बताओ, 10 लाग के assets थे, अच्छा वह निकलेगा कैसे यह बताओ, 1- proprietary ratio, कैसे, आप एक बाह बताओ यार, इस company पे 10 लाग के total assets थे, 7 लाग का अपना पैसे लगा, तो 3 लाग debt का है न, this debt can be current और this can be non current, yes or no, तो आप क्या कर सकते हो, अगर देखो इसी में मुझे total debt, तो total assets निकालना हो तो क्या आएगा, 3 लाग बता, 10 लाग कितना आगया, 0.3, 0.3 ratio 1 यह आएगा न, आएगा न, तो अब सीधी मैंने यहां पे क्या किया, 1-0.7, क्या आगया, 0.3 ratio 1, just for your reference, मैंने आपको बताया है, knowledge थोड़ी अची हो जाती है, समझ मैं है, चले, हो सकता है आपके इस लिवस में हो, हो सकता है ना हो वैसे, पर proprietary ratio जरूर होगी, बट इस पे कभी भी indirect question आपसे पूछा जा सकता है, कि अगर proprietary ratio पता है तो आपको यह पता होनी चीए, by default total debts to total assets ratio, ठीक है, चले, इसमें एक चीज और आपको जो ध्यान रखने कोशन करते हुए, कई बार क्या होता है, आपको liability side का total दे देता है, instead of asset side, तो याद रखना, कि जो total assets होते हैं, वो कि हमेशा किसके एक वाल होते हैं, total liability इसके, तो अगर asset side के items नहीं भी पता हो, liability side के item पता है, तो आप उनको sum up करके भी निकाल सकते हो, क्या क्या होता है liability side में बता हो, shareholder fund, plus non current liability, plus current liability, चेक है, चले, यह थी आपकी proprietary ratio, total debts समझ में आगे, जब भी मैं total debts पूल होगा तो इसका मतलब क्या, देखो एक चीज़ यहां पर आप समझ लो, जब भी I am saying total debts, तो it means, current liability, as well as, non current liability, but when I am saying only word debts, तो it means only, non current liability, यह by default चीज़े हैं, जो आपको दिमाग में back end भी रखनी है, that is the long term debts, debts, समझ में आगे बिटा, sure, question मैं भी इकठी लूँगा, इसके बताओ, प्रोपराइटी रेशो में कोई दिकत नहीं, next, total assets to debt ratio, total assets to debt ratio, अरे वा, नाम से ही पता लगता है, बताओ, फटाफट, क्या होगा बताओ, total assets उपपर, हाया न, और नीचे, debt है, मतलब, सिर्फ long term debt, total debt नहीं लिखा मैंने, क्या है debt, तो long term debts ही सिर्फ आएंगी, short term debts इसके अंदर नहींगी, total debt लिखा होता, तो नीचे, हाँ, current liability भी आता, बट यहाँ पे सिर्फ debt लिखा है, debt means long term debts, दोनों चीज़े आपको निकालनी आती है, बहुत अच्छे से, total assets कैसे निकलते हैं, as well as, long term debts में क्या क्या आता है, total assets, same है, आप उतार लेना, पीछे से भी job ने करा, long term debts में क्या आएगा, long term borrowings, basically, here, non current liabilities जो है, उसको हम, क्या बोलते हैं, long term debts, long term debts, long term borrowings की जब मैं बात करता हूं, तो by default, it includes long term provisions, क्योंकि वो भी एक तरह से, long term borrowings ही होती है, generally question में given नहीं होता, बट फिर भी, ठीक है, अगर long term provisions हैं, तो long term borrowings, तो उनों को फिर add करके निकालो, but generally long term borrowings ही आपको given होता है, ठीक है, example में क्या सकता है, इसके, long term borrowing के, bank loan, debentures, अगर individual item होगी तो, या ऐसे लिख देगा, long term provision, तो इन सब को फिर आप, add कर देंगे, और उससे आपकी क्या जाएगी, non current liability, चेक है, अब इस ratio का implication क्या है बच्चों, चलो वो समझनी कोशिश करते हैं, समझे न, वही आजा भई, हमारी तो दोई कंपनी है, कौन-कौन सी, a limited, b limited, सुपोज हमने दोनों कंपनियों को, 5-5 लाख रुपे का उधार दे रखा है, कितने का, 5-5 का हमने, और इसके जो assets हैं, 50 लाख हैं, और इसके पास हैं, 10 लाख के, अब दोनों कंपनियां हमसे और लोन मांगने आई, a, b और b भी, तो बताओ आप किसको लोन दोगे, a को देंगे, क्योंकि a पे 50 लाख की asset है, अभी लोन 5 लाख का है, कल दिन डूबेगा भी तो हमारी recovery हो जाएगी, इस पे 5 लाख का लोन है, और 10 लाख के total assets है, यह मरा तो हमें भी लेके डूबेगा, तो अभी यह तेर को नहीं दे पाएंगे, देखो, 50 लाख पटा, 5 लाख, इस पे coverage है कितनी, 10 is to 1, एक रुपे की debt के against 10 रुपे के asset है, जबकि इसके ओपर, coverage है 2 is to 1, एक रुपे की debt है, तो 2 रुपे का asset है, तो यह ratio हमें क्या बताती है, how much coverage available for lenders in respect of amount, provided by them, जितनी ज्यादा होगी उतना अच्छा होगा, higher ratio is better, क्यों better है, company के point of view से भी better है, company future में और नई projects के लिए loan दे सकती, higher ratio is better as it provides, as it indicates flexibility to raise loans in future, ठीक है, पक्का, कोई doubt इसके अंदर, शब, तो यह आपने पढ़ी total assets to long term debts, long term debts clear है न, long term debts is basically non-current liability, या long term borrowings भी बोलते हैं, including of long term provisions, चले, अब आगे बताओं, है ठग गए निकम्मों, तीसरी है, debt equity ratio बहुत important, debt equity ratio, अगें, उपट debt है का मतलब, long term debts, और नीचे, shareholders, funds, ठीक है, तोनों आपको निकालने आते हैं, कैसे निकलते हैं, अब यह ratio भी बहुत important है कैसे, suppose दो companies हैं, हमारी A और B, सर यही आप लेते हो हमेशा, क्या करूं बेटा, यह भी क्या आगे कभी बढ़ा ही निकली, तो suppose इसके long term debt है, 10 लाग के और इसके भी 10 लाग के, जबकि इसमें, जो shareholder funds है, इसके हैं, 5 लाग के, और इसके हैं 20 लाग के, अब देखो, A limited कितनी चालो, अपना पैसा 5 लाग लगा रखा है, और loan पे लेके 10 लाग लगा रखा है, हाँ या नो, तो 10 वटा 5, 2 is to 1, एक रुपे अपना तो 2 रुपे पराया, 2 is to 1 का मतलब क्या है, यह क्या दिखा रहा है, अपना पैसा, यह क्या दिखा रहा है, पराया पैसा, अपना एक लगा रखा है, दूसरों का 2 लगवा रखा हैं, और इसको देखो, 10 लाग बटा 20 लाग, 0.5 ratio 1, इसने, अपना एक लगा रखा है, दूसरों का 8 लगवा रखें, 50 पैसे लगवा रखें, 50 पैसा only, तो बताओ, कौन सी कंपनी better है, आपके लिए A या B, आपका हुए B अच्छी है सर, क्यों? उसने लून का पैसा कम लगा रखा है, अपना पैसा जादा लगा रखा है, यह डुबवा है का market के पैसे खाएगा, पक्का खाएगा, ऐसे कंपनीया ही मरती है, लोन पे पैसा उठा लेती हैं, लगा देती हैं, फिर कहा देती हैं जी गाटा हो गया, ले लो कहां से लो गया, मालिया को देखो, हाँ या ना चौकसी को देखो, यही सब क्या है, इन लोगों ने नीरा चौकसी, बूशन स्टील का भी यही होगा, वीडियो कॉन का भी यही होगा, यह डेट इकुटी रेशो जिस कंपनी की बढ़ती जा रही है, वो कंपनी बड़ी खतर ना गया, उसके शेयर में कभी पैसे, मतलगा ना बता रहा हूँ, जिसकी डेट इकुटी रेशो कम और यह उसमें पैसन लगो, समझ मैं है, शो, तो इस रेशो के बारे में क्या लिख सकता हूँ, इट रिप्रेजेंट्स, हाव मच, डेट्स, आर यूज्ड, अगेंस्ट, ओन फंट्स, और जितनी लो आएगी उतना बेटर है, लोवर रेशो इस बेटर, अस इत इंडिकेट्स, लोवर देट्स, आया ना, पक्का, कोई डाउट इसके अंदे रेशो, यहां पर मैंने कुछ कलत तो नहीं लिखते था, टोटल असेक्टू इसमें, हायर रेशो ही लिखाता ना, यह हायर अच्छी थी, यह भी हमारी हायर विवताई होगी मैंने आपको, तो दो रेशो हमारी हायर अच्छी है, और डेट इकुटी रेशो हमारी लो अच्छी है, तो आपको, को आपस में multiply करें आप, करिए तो सही, करिए तो सही, तो debt-equity ratio क्या थी, debt upon me shareholder's funds, यह थी हमारी, और proprietary ratio क्या थी? shareholder's funds upon me total assets, yes or no, तो यह दोनों आपस में cut होगा है , तो क्या बचा? debt upon me total assets yes or no okay अच्छा एक बाह बताओ आप एक हमने पढ़ी थी total assets to debt ratio वो क्या पढ़ी थी बताओ total assets upon me very good debts long term debts तो इसका reverse ही दिख रहे है can I say this is 1 by total assets to debt ratio हाँ या न अरे भाई ऐसा मत कऊ यार इसको आप reverse कर दो के 1 by कर दो के इसका रेसी प्रोकल कर दो चेक है तो वही बन जाएगा आपका तो प्रोप्राइटी रेशो इंटू debt equity ratio जो है वो किसके एकुल होती है 1 by total assets to debt ratio समझवा है most important relationship school में, college में, CA में कहीं भी पूछा जा सकता है ठीक है बहुत important relationship है ये please इसको no down कर लीजे चलिए अब एक रेशो और है आपकी long term solvency में that is the interest coverage ratio बहुत important ratio कुछ नया नहीं है इसमें सफ्रेशो के नाम के अलावा कैसे निकलती है earnings before interest in tax क्या बूलती है इसको EBIT very good निकालना सिखाया था निकालना रिटान उन इन्वेस्टमेंट में सिखाया नहीं था है upon में interest on long term debts जो भी long term debts है उस पर जितना भी interest बहुत है क्या है सरी ध्यान से बहूँ A limited B limited आपके पास तो और कुछ आई नहीं हाँ मेरे पास कुछ और नहीं EBIT 10 लाख 10 लाख 10 परसेंट bank loan है दोनों कंपनियों के उपपर एक पे है 40 लाख का loan और एक पे है 10 लाख का loan तो बताओ interest कितना जाता होगा 40 लाख का 10 परसेंट 4 लाख रुपे 10 परसेंट ओफ 40 लाख और इसका कितना जाता होगा 1 लाख 10 परसेंट ओफ 10 लाख अब अगर हम देखें इसका कमाता है यह 10 लाख और 4 लाख भर देता है यह भी 10 लाख कमाते है और यह 1 लाख भर देता है बोलो कौन अच्छा भी अच्छा क्यों 10 लाख by 4 लाख टाइम्स में लिकालते हैं इसको हम 2.5 ताइम्स 10 लाख by 1 लाख 10 ताइम्स यहाँ पर लेंडर्स को ज्यादा सेक्यूरिटी है इन डिस्पेक्ट ओफ इंटरस्ट पेमेंट देखो मैंने आपको बताया था लॉंग्टर्म सॉल्वेंशी रेश्यो एपिलिटी ओफ ता ओर्गनिजेशन तो मीट लॉंग्टर्म अब्लिगेशन इनक्लूडिंग इंटरस्ट पेमेंट और इसी के लिए हम क्या निकालते हैं इंटरस्ट कवरेज रेश्यो तो कहां गया भाई हाँ 10 ताइमस है तो हाईयर रेश्यो इस बेटर पहली जीज अस इट इंडिकेट्स सेक्यूरिटी ओफ इंटरस्ट पेमेंट्स टू लेंडर्स ओफ फंट्स यस ओ नो पक्का और EBIT होपफुली आपको याद है कि हाँ पर हमने सिखा था ठीक है चलिए नेक्स वीडियो में यससे लिटेट कुछ कोशन्स कवर अप करते हैं यहाँ तक आप सारी चीजे पहले एक बार नोट डाउन कर लीजेगे और अभी तक आपने देख लिया हैं सिर्फ एक रेशो लो अच्छी थी धाट इस था डेक्वीट इक्वीटी बाकी जितनी हायर होंगी उतना अच्छा होगा समझ में आ गया तो चलिए फटा फट सारा नोट कर लीजे फिर लांक्स करेंट लाइबिलिटी लांक्रम रोवीजन नॉन करेंट रसेट करेंट रसेट यह तीनों रेशो अपको निकाल लीए बहुत सिंपल क्वेश्चन अपने आप ट्राय कर लो करना है तो कर सकते हो यार चलो बताओ कैसे करते हैं डेट इक्वीटी रेशो क्या फॉर् लाहे डेट अपॉन में एक्वीटी डेट लॉंक्टरम डेट और एक्वीटी मतलब शेर होल्डर्स फंट अच्छा असा शेर होल्डर फंड लिखतेता हूं न राज मतों नहीं कुटी तुम लोग समझोगे एक्वीटी शेर कैपिटल चल डेट का मतलब क्या होता है long term debt including long term provision तो यहाँ पर debt में क्या क्या आएगा long term borrowings plus long term provisions यह बताया हुए आपको पक्का नरास्तों नहीं हो रहे है चलो तो डेड़ लाक long term provisions आर 50,000 तो टोटल आपका कितना हो गया तो लाक ठीक है शेयर होल्डर फंड्स शेयर होल्डर फंड्स हमें निकालने हैं उसके लिए कोई information दे देता भाई नहीं थी चलो कुछ नहीं होता हुए मैं आपको एक तरीका बताता हुए एक बात बताओ तो टोटल असेट्स और टोटल अबिलिटी इक्वल होती है यह नहीं होती है उती है पक्का होती है चलो कैben नहीं है नहीं है वह फिस की जिए दी काला यहीं होshop 6 lakh Now, जो total liabilities होती है That is the sum of Shareholder funds Plus Non-current liability Plus Current liability इन तीनों का sum करते हैं हम तो हमारे पास क्या जाता है Total liability अब total liability is total assets तो 6 lakh Shareholder funds हमें निकालने है Plus Non-current liability कितनी आई थी हमारे पास Long-term 2 lakh रुपे Date is what Non-current liability Long-term debts So This will be 2 lakh And what is the amount of current liability 1 lakh So can I say that Shareholder's fund will be 3 lakh High या ना So debts थे हमारे पास 2 lakh और या गए 3 lakh This will be 0.67 ratio 1 ठीक है Next is total assets to debt ratio Total assets to debt ratio Total assets upon me Debt That is long-term So 6 lakh by 2 lakh 3 is to 1 Again Thereafter Proprietary ratio We have to find out So Shareholder funds upon me Total assets Shareholder funds अभी निकाले थे 3 lakh Total assets 6 lakh 0.5 Ratio 1 तो आपने सारी ratio निकाल ले चेक है Hopefully आपको कोई confusion इसके अंदर नहीं है बहुत important question Exam point of view से Next Find debt equity ratio Login Balance total given है तो ध्यान से देखिए Debt equity ratio Debt equity ratio का बेटा formula क्या होता है Debt upon में Equity Equity मतलब होता है Shareholder fund अब समझ जाओ इतना तो मुझे सबसे पहले Debt निकालनी है Debt मतलब Non current liability या long term debt अच्छा अब balance sheet total हमें given है तो Can I say that total liability अभी मैंने आपको सिखा आया था total liabilities जो होती है वो equal होती है Shareholder fund के प्लस non current liability के प्लस current liability तो total liabilities आपकी कितने हैं है 30,00,00 Shareholder fund पंद्रा लाग non current liability current liability 3,00,00 तो non current liability 12,00,00 ठादा 12,00,00 तो यह आगा आपका 12,00,00 Shareholder fund है कितना आप 15,00,00 तो मेरे यह साब से 0.8 ratio 1 ठेक है जी कोई doubt इसके अंदर शो चले आगे देखें note के लीजे इसको फड़ा फट अगें find debt equity ratio सबसे अदर पूछी जाती है यह ratio चलो निकालते हैं क्या formula होता है long term debt upon में shareholder fund पका दूँगा यह इतना पका हूँगा कि याद हो जाए हमेशा पकी हुई चीजी अच्छी होती है नहीं इसलिए लिखो formula मुझे याद है तब भी मैं बारवा लिखता हूँ ना long term debts या debts जल्दी में हो तो long debts लिख दो नहीं तो जल्दी में नहीं हो तो long term debts लिखो और नीचे भी equity लिख लो या shareholder fund depends करता है आप दे कितना time बचा हुए है सब चलता है चलो long term debts क्या क्या आएगा 6% mortgage loan डिवेंचर मतलब वही एक ही बात है अच्छा वही है और कुछ है ही नहीं तो यह हमारे पास आगा कितना 50,000 shareholder fund equity share capital plus preference share capital plus general reserve plus जो भी reserve है सब आते हैं यह मत देखो किसलिए बना है क्या बना है क्यों बना है आपको मतलब भी नहीं सब आएगा सब shareholder खाएगा एक लग तस हजार जमा तीस हजार जमा पचास हजार जमा पंदरा हजार तो 30, 15, 45, 50, 55, 2,05, 80, वह यह गलती हो तो लिखते ना, डिस्कुशन फॉर्म में लिखते ना, 50,000 पटा, 2,05,000, तीन जीरो से तीन जीरो गए, देखें क्या आता है, भाई, 50, divided by 205, 0.24 ratio 1, चलिए, इसके माद, इंट्रस्ट कवरेज रिश्यो निकाल लिए, नोट कर लिए आपने, खर ले माँ उसको, इंट्रस्ट कवरेज रिश्यो, चलो, और देखते हैं कितना आपको पुराना याद है, भूल गाएं, बहुत बड़ी हैं, भूलते रो, कैसे निकलेगा, अर्दिंग बिफोर, इंट्रस्ट इंटेक्स अपाउन में, इंट्रस्ट अउन, अरे वा, लॉंग ट्रम डेट्स, वेरी गॉट, बस ऐसी लगे रहाँ, पूरे में सब पूरे नमबर आएंगे, ऐसी मुझे अंसर देते रहोगे, बता रहाँ आपको, अब इंट्रस्ट अन लॉंग ट्रम डेट्स निकालने पहले, निकाल लेते हैं सर, देखो जरूरी नहीं एक ही लॉंग ट्रम डेट, इसमें दो हैं, देखो, एक डिवेंचर से हैं और एक पब्लिक डिपोजिट से हैं, पब्लिक डिपोजिट भी लॉंग ट्रम होते हैं, तो 10 परसेंट ओफ, 1 लैक, प्लस, 8 परसेंट ओफ, 2 लैक, 50 तॉजएंट, 10 तॉजएंट, प्लस, 20 तॉजएंट, comes out to be 30,000 EBIT जबकि हमें पाइस के बन है profit after interest in tax तो याद करो earnings before tax निकालना पड़ेगा उसके लिए जो भी earning after tax है divided by 100 minus tax rate into 100 2,10,000 so minus 30 into 100 कितना आगया 3 लागा क्या yes or no अब इसमें हमें interest चोड़ना पड़ेगा earning before tax है हमें क्या चिए EBIT which is EBT plus interest on long term debts so it is 3,00,000 it is 30,000 so your total will be 3,30,000 so now we can put the values 3,30,000 upon 30,000 तो कितना आ गया 11 times ठीक है हाँ कोई calculation error तो नहीं देख रही सब कुछ ठीक है बाकी गलत हो तो comment में discussion form में आप लिख दीजे तो यह थे हमारे long term solvency ratios पे questions अब इसके बाद हम लोग अपना next discussion स्टार्ट करेंगे last ratio पे turnover ratios और जब हमारी चारो ratios complete हो जाएंगे liquidity हो चुकी profitability हो चुकी long term solvency हो चुकी turnover हो जाएंगे फिर हम अगरेंगे miscellaneous questions जिसके लिए आपको चारे ratios अच्छे से आनी चाहिए अभी तक आप जितने questions कर रहें that is specific उस category से related है फिर हम mix करके questions भी practice करेंगे thank you so much please यहां तक सारा का सारा जितने अभी तक आपने ratio पढ़ लें वो अच्छे से एक बड़ा previse कर लें उसके बाद ही turnover ratio पे switch over करें काफी सारे formula मिलते जुलते है turnover ratios में चलिए दोस्तों start करें long term solvency ratio जिसको हमने leverage ratios भी बोला हमने basically देखा कि वो दो तरीके से होती है one is related to the capital structure जिसमें हमने 6 तरह की ratios अपनी discuss कर ली चेक है और second is coverage ratios coverage ratio में अभी हमने सिर्फ अपनी एक ही ratio discuss की है that is the interest coverage ratio and believe me यही सबसे important ratio भी है सबसे important ratio यह हम discuss कर चुक है इसके अलावा भी तीन ratios और है जो हम देखने जा रहे हैं जिसमें debt, service, coverage, ratio एक आपके पास है preference, dividend, coverage, ratio and the last is fixed expenses coverage ratio यह तीन ratio और है बहुत छोटी मोटी ratios है अगर importance के पास सिर्फ बात करें तो सबसे आपके पास यह important है बाट क्योंकि exam है कुछ छोड़के जा नहीं सकते हैं हम जो छोड़के जाते हैं वही पूछा जाता है इसलिए भी देख लेते हैं आईए तो हब हम बात करने जा रहे हैं debt, service, coverage, ratio की यह exam में सबसे कम पूछी जाती है उसके पीछे कारण यह है बहुत contradictory ratio है हरको इसका formula अपनी तरिके से लिखता है ठीक आप CA की book देखेंगे उसमें लग होगा इसमें नीचे आप लेते हैं interest plus installments अगर आपको कुछ भी पे करना है ठीक है मतलब fixed financial expenses fixed financial expenses भी हम बोल सकते हैं इसको fixed financial expense including principal repayment अगर आपको कुछ loan की repayment करना है तो वो भी इसके अंदर included है उपर हमें लेना है non operating incomes अब इसको कई बार हम बोल देते हैं earnings available for debt services एक ही बात है earnings available for debt services बोलिए या बोलिए non operating incomes ठीक है कोई फरक नहीं पड़ता formula जड़ा ध्यान से देखेगा जो बता रहों वो ही formula यूज़ करना है हो सकता है आपकी book में इसका formula गलत यूज़ किया क्यों C की book में इसका formula थोड़ा सा गलत यूज़ कर दिया गया है non operating incomes में हमें क्या लेना होता है EBIT earning before interest in tax plus जितने भी हमारे non operating expenses है like loss on sale of fixed asset EBIT plus non operating expenses जितने भी है expenses जो है वो add करने है this is what called as earning available for debt services या non-operating sorry non लिख दिया मैंने its net net operating incomes और नीचे हमें लेना है interest plus installments समझ में आई बाद और ये earning available for debt service कैसे निकलेगी EBIT plus non operating expenses प्लीज यही formula यूज़ करियेगा बड़ा strictly बोल रहा हूँ कोई और formula यूज़ नहीं करना नहीं तो दिखकत आ जाएगे आपको एक कोशन करवाऊ इसके उपड़ चले कोशन हमारे सामने है net profit after tax 60,000 15% long term loan principal amount repayable है 20 installments में tax rate 40% fine debt service coverage ratio तो अगर हम देखे हैं हमें पता है debt service coverage ratio जिसका formula क्या है net operating income plus sorry divided by interest plus installment जो भी आपको principal repayment होनी है so interest is 10,000,000 का 15% एक लाग पचास अजार installment principal amount repayable in 20 installments तो 10,000,000 पट अब 20 कितना हो गया पचास अजार ठीक है net operating income तो net operating income हमारा कैसे निकलता है EBIT EBIT हमें निकालना है अब EBIT के लिए अगर आप देखे net profit after tax जो है वो आपके पास available है तो मुझे चाहिए earning before tax plus interest और उसके लिए मुझे निकालना पड़ेगा earning before tax which is earning after tax divided by 100 minus tax rate so earning after tax is 60,000 100 minus 40 percent 60,000 by 60 into 100,000 तो 100,000 तो 100 comes out to be 1 lakh 1 lakh plus interest is 1 lakh 50,000 so comes out to be 2 lakh 50,000 net operating income क्या बताय था भी मैंने अबको EBIT plus non operating expenses तो non operating expenses तो इसमें कुछ है नहीं तो 2 lakh 50,000 plus 0 this is EBIT 250 आगया अब non operating expense कुछ है नहीं तो 5 lakh उटा में 2 lakh ठीक है तो यह आपका कितना आता है 1.25 times coverage ratio हमेशा आप times में निकालेंगे समझ मैं तो यह था आपका debt service coverage ratio simple जितना आपको बता है सिर्फ इतना ध्यार रखना और जादर दिमांग लगाने की ज़रूद नहीं है ठीक है चले इसके बाद यह हमने कर लिया अब हमें देखनी है preference dividend coverage ratio देखे preference dividend coverage ratio यह कैसे निकलती है earnings after tax divided by preference dividend liability जितनी हमारी preference dividend की liability है यह भी निकल के देखाऊ बता दो sir question चलो देता हूँ देखो suppose earning before tax है 5 lakh tax rate है 40% ठीक है और 10% preference share capital है company की say 10 lakh ठीक है तो find preference dividend coverage ratio निकलो तो सबसे पहले ebt है हमारे पास कितना 5 lakh इसमें से हम tax minus करेंगे 40% कितना 2 lakh तो हमारे पास earning after tax हागे कितना 3 lakh ठीक है so this will be 3 lakh divided by preference dividend liability 10% preference share capital और यहां 10 lakh है तो 10% of 10 lakh so 3 lakh by 1 lakh so this will be how much three times समझ मैं प्रेजेंटेशन आप कर ले न मैंने आपको एक idea दिये कैसे question करना है hopefully आपको एक clear है show पक्का कोई doubt तो नहीं है इसके अंदर चले इसके बाद next के है हमारा fixed expenses coverage ratio fixed expenses coverage ratio fixed expenses coverage ratio का formula क्या हो का अब आप यह जानना चाहरे है न देखें कुछ नहीं करना जो आपने interest coverage ratio का formula किया था EBIT upon my interest किया था EBIT upon my interest this was the formula of interest coverage ratio तो EBIT upon my interest दोनों के अंदर हम add कर देंगे अगर किसी भी तरीके के कोई fixed expenses firm को bear करने पड़ते हैं कोई भी fixed expenses अगर firm को bear करने पड़ते हैं like rent fix होता है lease range होता है तो वो हम इसके अंदर add कर देंगे और कुछ भी इसके अंदर नहीं है एक example से मैं आपको समझाता हूँ ध्यान से देखें देखें मैंने question लिया EBIT lease payment interest आपको fixed expenses coverage ratio निकालनी है find fixed expenses coverage ratio ठेक है यह आपको निकालनी है तो see fixed expenses क्या है जो भी business के fixed expenses होते है लाइक rent अगर fix जाया salary staff के fix है वो सब इसके अंदर आगा जैसे अब इसमें lease payment है formula क्या है EBIT वो कितना है आपका 80,000 जेक है नीचे interest 30,000 fixed expenses उपर नीचे दोनों तरफ add करने है 50,000 and 50,000 तो यह आपके पास कितना आ गया 1,30,000 divided by 80,000 तो 1,30,000 divided by 80,000 this comes out to be 1.625 times इससे हमें यह पता लगता है कि हम अपने जो fixed expenses है उसके against कितना revenue generate कर रहे हैं कितना profit कमा रहे हैं तो जो भी हमारे fixed expenses है उसका 1.625 times हम profit generate कर रहे हैं उतनी leverage position company की जो strong है company उतना ही जाला market से debt raise और कर सकती है better है indicates potential to raise debts from market कि debt potential बचा हुआ है आप अभी raise कर सकते हो market से debt ठेक है तो यह थी आपकी सारी अब long term solvency leverage ratio जिसमें उसमें अपने मेरे सबसे 5 ratios और इसमें हमने 4 ratios अपनी cover up करी और hopefully आपको सब कुछ समझ में भी आया thank you so much देखें जो हमारी long term solvency ratios अभी आपने पढ़ी है आपने broad criterion का पढ़ लिया देखें यह जो है basically दो तरीके से होती है one is related to capital structure जिसमें आपने मेरे साथ debt equity ratio पढ़ी proprietary ratio पढ़ी total assets to debt ratio पढ़ी second is coverage ratio क्या coverage ratio coverage ratio में जैसे हमने पढ़ा interest coverage ratio अब इसमें हमने अब तक already क्या-क्या देख लिया है debt equity ratio फिर हमने क्या देख लिया proprietary ratio फिर हमने क्या देख लिया proprietary ratio फिर हमने क्या देख लिया total assets to debt ratio major ratios हमने इसके अंदर देख लिया अपार्ट from that we have two more ratios in this one is equity ratio and then we have capital gearing ratio what are these equity ratios and capital gearing ratios फिर बातने हम coverage ratios की बात करेंगे ठीक है भी पहले यह देख लेते हैं c as the name suggests equity ratio is what shareholders fund divided by capital employed that is business में जो total capital लगा हुआ है उसके अंदर shareholders का क्या ratio है कितना fund shareholder का है we know very well अब सारी चीज है shareholder fund क्या होता है we know it is equity share capital plus preference share capital plus reserves we know very well what is capital employed आपको बहुँ अच्छे से सिखा चुका हूँ क्या main it is fixed assets plus working capital और if it is not possible to find out in this manner दूसरा formula क्या बतायता बताओ shareholders fund very good plus non-current liabilities very good minus non-trading investments non-trading investments यादर है that is non-current investments इसमें से हम minus करते है तो it is very normal कैसे हम equity share ratio निकालना है अपार्ट from मतलब shareholders fund divided by capital employed as now what is capital gearing ratio देखो यह ratio थोड़ी सी relevance रखती है जाद आपके लिए इंटर में भी बहुत चगा काम आएगी actually इसके अंदर देखो हमारे पास जो total funds होते हैं उसमें उसमें कुछ ऐसे funds होते हैं जिस पे हमें fixed rate of fixed rate से हमारा cost आता है जैसे आप preference share capital देखें तो उस पे fixed dividend जाना है yes or no अगर आप debentures देखें तो उस पे हमारा fixed interest जाना है अगर आप bank loan देखें तो उस पे हमारा fixed interest जाना है तो fixed rate की cost होती है total funds में कुछ ऐसे funds होते हैं, बाकी होते हैं, like equity, equity के case में dividend जाना है, but it is not fixed, profit होगा तो जाएगा, otherwise नहीं जाएगा, yes or no, sure, तो capital gearing ratio के अंदर हम ऐसे जितने भी funds हैं, जिसमें हम organization को एक fixed cost incur कर दी है, कौन-कौन से है, preferent share capital, plus debentures, plus इसका अलावत जितने भी borrowed funds है, other borrowed funds, उसको आप divide कर देते हैं, जो आपके fixed cost bearing funds नहीं है, that is, equity, share, capital, plus reserves, अरे, reserves भी तो आपके funds, चले हैं, यह question देखते है, share capital, reserves, surplus, current assets, non-current assets, trade payable, find, equity ratio, तो कड़िए अपने आप एक बार कोशिश है, सबसे पहले we need shareholder funds, formula जरूर लिखने हैं आपको, हमेशा पूरा, we have share capital, we have reserves, और surplus minus होगा इसमें, क्योंकि वैसे तो surplus plus ही होगा, बट किसमें negative है तो इसलिए minus हो जाएगा, तो we have 10 lakh plus 5 lakh minus 1 lakh, comes out to be 14 lakh, reserve and surplus नहीं, reserves अलागें, surplus अलागें, surplus का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, P and L, so if it's a negative balance, we have to subtract it, then we need capital employed, yes or no, what is capital employed, that is the fixed assets plus working capital, जो कि यहाँ पर आपके non-current assets के नाम से है, fixed assets हो गए और current assets minus current liability, that is the working capital, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं किस नाम से है, trade payable, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं किस नाम से है, trade payable, जो कि यहाँ तो this will be 3 lakh plus 5 lakh minus 1 lakh 4, कितना हो गया, 7 lakh, नो वाट इस the formula of equity ratio, थोड़ा space नहीं मेरे पास इसलिव पर लिकराऊ, the formula is, shareholders, funds, divided by capital, employed, so this will be 14 lakh by 7 lakh, so 2 is 2, 1, समझ मैं है, 2 is 2, 1, ठीक है, यह actually figures काफी vague है, इस चक्र में यह answer आ रहा है, तरवाइस यह answer आ नहीं सकता, ठीक है, चले, कुछ नहीं होता, 2 is 2, 1, क्योंकि equity ratio हमेशा 1 is 2, 1 से नीचे ही आती है, पर यह figures, amounts थोड़े vague से ले लिए, चल हमें उसे मतलब नहीं है, समझ में आगे आपको महीन बात की कैसे हमें निकालना है, simply equity ratio का formula, और सारी चीजह में निकालना है आती है, next is capital gearing ratio, equity share, preference share, 10% venture, long term loan, reserves, so what is the formula of capital gearing ratio, formula is preference share capital, plus debentures we have, plus we have bank loan, divided by, we have equity share capital plus reserves, so 5 lakh plus 2 lakh plus 12 lakh, divided by 9 lakh plus 4 lakh, 19 lakh divided by 13 lakh, 1.46 ratio 1, ठीक है, तो यह है हमारा, what capital gearing ratio, यहां पर एक गलती होगा ही, इसे ना, capital gearing ratio को जो यह लिखाया, out of total funds, इसे आप लिखलो, out of total, out of नी, in total, तो हमारी basically, जो ratios थी, long term solvency, उसे में capital structure से related, वो complete होगा है, इसको कई बर हम leverage ratios भी बोल देते हैं, तो घबराने की ज़रुद नहीं है, ठीक है, चले, बाकी next robot में देखते हैं, थी, बाकी next robot में देखते हैं, आप आपको का बंद हैं, इसे नहीं हैं, बाकी next robot में देखते हैं, लैक है जड़ए रने आपको प्रबाइब आपको, कई आपको, कि आपको,।ो रिखते हैं, जो आपको, आपको. झाल झाल